सर, अरजुन ने कृष्ण से क्या कह था ये पता है आपको, उसने भी कुछ कहा था क्या, हे मित्र, घोडो को पकड़ना मुझे रत पर चड़ना यही कहा था, तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे अरजुन तुम्हारा चचेरा भाई हो, क्या सर मेरी टांग कीज रहे हैं आप, सच म राजा लाइफ के लिए कोई गोल सोचा है तूने बिल्कुल सोचा है बताएगा भी बचपन में पापा ने पीट पर जलती लकड़ी चिपका ही किस खुशी में कुछ तो बेवकुफी कियोगी मैंने समझ गया तेरी लाइफ का एम ही है एमलेस रहना सही कहा ना एपसलूटली पर पहले मेरा एक असाइनमेंट करना हो हुकुम कीजिये सर मिनिस्टर दिलेश्वर राव का नाम सुना है इस दिलेश्वर राव ने दिल्ली में बैठे मिनिस्टरों को एक थर्मल प्रोजेक्ट पास कराने के लिए घूस दी फ्री में पांच सो एकड़ जमीन देने की बा प्रोडियों के दाम उसने गरीब किसानों से 3,000 एकर जमीन हडप ली और वो वहां के गरीबों को बिजली और नौकरी देने का जहासा दे रहा है जबकि सच बात यह है कि उस थर्मल पावर प्रोजेक्ट में 51% शेर होल्डिंग दिलेश्वर राव के पास है प्रोजेक्ट शुरू होते ही इन ही गरीबों को पावर बेज कर वो करोड़ों अर्मों रुपे कमाने वाला है अंकल यहां के दस काउं आपके कंट्रोल में इस थामल प्रोजेक्ट के लिए उनकी जमीन चाहिए तो उनकी चिंदा मत कर तू बस मेरा ख्याल रख वो मुझे भगवाद मानते हैं एक आवास दूगा तो सारे के सारे जमीन का कगजात मेरे पैरों में लाके रख देंगे तू पैसो इतनी जल्दी भी क्या थे एक नंबर का लाची था भो खाड़ ये सारा खाना बरबाद कर दिया ना है देख मेरी फेवरिट फिश करी थी खूल लगने के बाद कैसे खाऊंगा उसके फार्म हाउस के बगीचे से उतने फल नहीं निकलते जितनी लाशे वहां से निकलती हैं कल वहां सीक्रेट मीटिंग है उसके साथ मिले सारे बिजनसमेन कल वहां होंगे तुम उसके फार्म हाउस जाओ मीटिंग का वीडियो बनाओ और उस एविटेंस को मेरे पास लेकर आओ फिर तुम्हारी नौकरी पक्की ओके सर उन्हें एक अलग कनेक्शन दो मैं शाम को चेक करता हूँ एए क्या का मैं एसी का कंप्लेन आया था रिपैर करने आया है ने करने का तो जाता हूँ एए दास इसे जाने दे जा है किदर खुसरा है सर ने इसी सर्विसिंग करवाने के लिए फोन किया था किसने बेजा है दास सर ठेक आजा पॉलिटीशन का मन खुद भगवान भी नहीं पड़ सकता हाँ वो तो है हाला कि ये बात और तो के लिए भी कही जाती है तुम मैंने भी सुना है ये वाला इसी गर में सीड़ी होगा गया लाता हूँ हमारे देश में भगवान के बाद कोई पूजनिय है तो वो है पैसा अरे आईए आईए ये है मिरायल अकुमार आप इन्हें हजार करोड पकड़ा दीजिए मिनिस्टर से लेके सीम तक उनका शेर पहुंचाने का जिम्मा इनका है तू बस इसी तरह बोलते रह बेटा तम तो चांदी है लीजे लीजे और थोड़ाई ये लीजे आई प्षो मिने, है वो एक योड़ा पालना? इसलो वाके प्षो छो गडैके है ्टे और आगे लीजे है ये और थे लीजे लीजेता Sabra वीजेजे लीजे और छोर अजा ये menor ये ज conception कर दो कितनी दूर तक भागोगे मैं थक गया हो जाके कैदो ना मैं भाग गया जा नहीं माने तो नहीं मानोगे तो दो बाते होँगी पहली मैं तुम्हारी धुलाई करूंगा और दूसरी बात दूसरी बात ऑस्म Grandma के लिए बचोगे नहीं क्यों इतनी ओवर आक्टिंग क्यों कर रहे हो तुम्हारी असली दुलाई करना तो मैंने अभी शुरू ही नहीं किये हो ज़िए एड़ाई है काहा कटवाता है बाद जिस थोबडे को मिनेरल वाटर सिथ होता हूं उस पर पंच मारा कितना समझा है अभी तक मैं प्राच लरू शादी के लिए एक धनकी लड़की नहीं ढून पाया और तुम मेरे खुपसूरा चेहरे का क्लामर विगाड रहा हूँ शादी कॉन करेगा मुझसे केल करता मुझस का चलो यह हिंदी पिक्चर है भाई यह हीरो कभी नहीं मरता अगर मरना ही होता तो फिल्म क्यों बनती पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त क्या प्लीज नर्स को बुलाएंगे मैं हूँ ना मिस युनिवर्स नर्स की युनिफॉर्म में आएगी तो ऐसा ही होगा ना कंट्रोल में रहो बीपी हाई है अब तो मा आगा हो तो सब कुछ कंट्रोल में रहेगा तुम जानते हो यहां पर कैसे पहुंचे किसी भले आदमी ने रोड पर मुझे पड़ा हुआ देखा होगा तो यहां ले आया होगा नहीं आदमी नहीं लाया लड़की लेकर आई थी तुम्हारे लिए पता ही कितनी मुसीबत सही उसने तुम्हारा बिल भरने के लिए उसने अपनी चेन तक बेज दी जब तक तुम्हें होश नहीं आया वो तुम्हारी सेवा करती रही अच्छा वो गले की चेन तुम्हें चाहिए दाकी जाकर तुम लड़की को लोटा सको सीधे घर जाओ और पैसे भेज देना भेज दो शकले से कधा लगता हूँ क्या पहचाने आपने आपको अच्छी लड़की थी बेचारी चेन दीजिए ना चेन नहीं मिलेगी डॉक्टर चेन नहीं लोटाई तो किड्नी चुराने का नकली केस बना के तुम्हें बदनाम कर चेन लेली सर सेक्यर्टी चेंच कर लिए सर अब हलो सर में वेंकट बोल रहा हूँ कहां थे तुम कहां हो अभी फाम आंउस गया था सर वहां मुझे ब्रेकिंग निवस्पी मिल गई लेकिन उसके बाद वहाँ पर बढ़ा हंगामा ख़डा हो गाहानी बाद में सुनाना की समझ आज नहीं आपाऊंगा कल जाता हूं सर क्यों क्या हुआ आज मंदिर जाना है क्या सर किसी की चेन लोटा कर उसे थैंक्स बोलने जाना है सर अच्छा एक बात बता चेन तू लोटाएगा और उसके बाद थैंक्स भी तू ही बोलेगा जवाब दे चुप क्यों है लगता है लाइन कट गई सर तूने तो नहीं काटी अब आप इतना कह रहे है तो काट देता हूं बाई कॉल मत काटना राजा टैलेंट है तो इतराएगा ही सीधे आदमी का इस देश में काम ही नहीं सर दिलेश्वर के अगेंस्ट एविडरंस मिल गया वेरी गूड अवतार ऐविडरंस आज किसी और की जेव में है कल वो मेरी जेव में होगा सर और मेरी जेव में कब आए ग गाई यैसे ही मेरे पास पॉंचेगा आपके पास पहुचादू हो तो समुहारी डेप्यूटी ड तीन दिन में ये काम हो जाना चाहिए, इससे ज़्यादा मैं रुख नहीं पाऊंगा कितना माग रहे हैं, सौव, सौव, तूने तो कहा था, वो मर गया, गल्ती हो गए भाई, जिर्दा मुर्दे का फर्ट नहीं पता, आप टेंशन मतलो, मैं देख लूँगा, ओए पंडित, अपने बेटे के साथ जा, ये है कुण, अब कल आई, मुझे डॉक्टर आलिया से मिल ला है, डॉक्टर आलिया के डूटियाज खतम हो गये हैं, तो इस वक्त उन्हें कहां मिल सकता है, शाम को एक चैरिटेबल ओल्डे जूम जाती है, आह, डूटी के बाद ब् ब्यूटी नहीं है, ये तो ग्यूटी है, क्या ग्यूटी, गुट प्लस ब्यूटी इस इक्वल टू ग्यूटी, अहा, तुम बहुत अच्छी हो बेटी, मेरे बेटे से चादी कर लो, जिस बेटे ने आपको छोड़ दिया, उससे चादी करने को कह रहे हैं, मुझे तो आप शादी करना चाहते हैं, तुम बोलिए, ये क्या है, जब देखो किसी ना किसी की हेल्प करती रहती है, अपने साथ साथ हमें भी फी में चैरिटी करवाती है, मानव सिवा कभी व्यर्थ नहीं जाती, उपर वाला सब के अकाउंट रखता है, उपर वाले के अकाउंट उपर वाले को देखने दे, तेरे नेचर की वज़े से तेरे आशिकों की लाइन लंबी होती जा रही है, हर कोई तुसे आई लव यो बोल के फ्लोट करना चाहता है, एक बार मना करने से चली भी जाते है, हाँ, तुम देख लेना, अगर एक दिन किसी सरफिरी के हथ्ते रोड, हॉस्पिटल, चेन, तुम हो, काफी जल्दी ठीक हो गए, आपने मेरा इतना खयाल रखा कि फटाक से ठीक हो गया, अचा-चा, अब बहुत हो गया, ग्यारा नंबर की बस पकड़ा और निकलो, मेरा बगवान पे भरोसा नहीं है, लेकिन अब धीरे धीरे विश्वा प्रॉब्लम तो नहीं होई न, एक नंबर के फेक हो, ये चेन दो और निकलो यहां से, इतनी जल्दी कैसे दे दू, पहले कहीं आराम से बैठते हैं, कॉफी शॉफी पीते हैं, थोड़े गपे लड़ाते हैं, उसके बाद ये चेन आपकी, छे फिल्टर कॉफी, मैं कॉफी उन्हें देखकर पापा की याद आ गई, अब और रहा नहीं चाता, उनसे बात करने का मन कर रहा है, प्लीज फोन देना, थांक यू अलो, पापा, अरे ये तो तु है, कहाँ पर है नाला, एक, दस दिन पहले निकला था, कहां इर गए था, मुझे नौकरी मिल गई, पापा, पर मुझे विश्वास नहीं होता, एक लड़की के पीछे-पीछे हाइदरबाद आ गया हूँ, ओहो, नौकरी के साथ चोकरी भी पाप बड़ी प्यार से अपने बेटे को खाना किला रहा था मुझे आपकी याद आगई ऐसी बात है क्या किसी काम क्या निया मेरी पीट जलाने की हिम्मत कैसे हुई फोन काटो तुमने मरी जिंदगी बचा कर एहसान किया कभी तुम्हें कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे बिं असानी से पीछा नहीं छोड़ेगा कैसे कह सकती हो बिना वीजा के बॉडर लाइन क्रॉस कर रहा है जहां तक मुझे लगता है वो तुम्हें पसंद करने लगा है आप कोई जूटी कहानी बता कि यहां रुखने की कोशिश करेगा देख ले ना तुम तुमने ऐसा क्यों कह है यह और इन डीप ट्रबल कहना क्या चाहते हो कोई आदमी इसे फॉलो कर रहा है जब ओल डेज हो में हम बात कर रहे थे तो एक आदमी दूर से तुम्हें देख रहा था उस वक्त मैंने ध्यान नहीं दिया लेकिन अभी जब मैं वाश्रूम गया था ना तो वो मुझे यह मिला कुछ तो लोचा जरूर होगा कहीं ऐसा तो नहीं कि वो तुम्हारा ही पीछा कर रहा है तुमने ठीक कहा मुझे भी वाइड आउट हुआ था मैंने उसका कॉलर पकड़ा तो उसकी पॉकेट से एक फोटो स्लो मोशन में किरी तुम्हें बताया किसकी फोटो थी इसकी हां फिर तुमने उसके साथ क्या किया जब फोटो बे नजर पड़ी तो मेरे तो होश उड़ गया मैं उस फोटो को देखता ही रहागया और उस्में आदमी भाग्या उस photo का क्या किया जैसे ही वो भागा ना सवर की हवा से photo भी उडगगे और इस ले खिरकी से बाहर चली ग और अगर कोई है भी तो उससे बचाने के लिए भगवान है ना उस भगवान नहीं मुझे तुम्हारी रक्षा के लिए भेजाता पर लगता है तुम्हें मेरी जरूरत नहीं है अरे लेकिन मैं तो लगता है मेरा जाना तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा है वो जाते-जाते जरा चेन तो देती जाओ ओ चेन वाट अ ब्रेन ये ले लो बाई चान छोटी पता नी किसका मुझ देखके उठी थी जोटी कहानिया सुना के गोंद की तरह चिपग गया मैंने अपना CID दिमाग लगाया और उसे यहां से भगा दिया जरा उधर देखो बालिकाओं दो घंटे से तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहा हूं आओ यहां क्यों आया हो क्या काम है किसी ने कहा है जीना यहां मरना यहां इसके सिवाद जाना कहां मेरा मसाला दोसा आधा छोड़कर मैं बस टैंड की और चला गया बस चलने ही वाली थी कि अचानक मैंने उस इंसान को देख लिया किसे इसका पीछा करने वाले को नहीं मेरा पीछा करने वाले को मेरी अंतरात्मा मुझे मदद करने वाली लड़की को संकट की घड़ी में अकेला छोड़कर जाने में संकोच कर रही थी इसलिए मैं लौट कर यहां आ गया तुम घर जाओ, इस मजनू को मैं हैंडल करती हूँ अकेली जा रही हो, बॉडिगार्ट साथ ले जाओ कहा जा रही हो, यहीं रुको तुम जानते नहीं हो, मेरे पास वी आईपी बॉडिगार्ट है अगर उन्हें बुला आना तो तुमारी हड्डियों का चूरा कर देंगे कोई बात नहीं, आलिया ठीक कर देगी तु लातो का भूत है, बातों से नहीं मानेगा यही है वो इसी लड़के ने ना फोन पर डिटेल्स दे चुकी हो यह हमारा इलाका है सुनिया माडम, आप जाकर सोजाईए चले उठाव इसको चले उठाव इठाव इठाव बोल बिटा, क्या प्राब्म है तरह है रहने को जगा चाहिए जगा चाहिए, चल कोने में कहां ले जा रहे हो बार में पीने के लिए पिलाओगे या खिलाओगे वरना हॉस्पिटल, समझा BST बस में चड़ेगा या आईसियो में गिरेगा कल अकबार में न्यूस पड़ेगा या अपने मर्डर की न्यूस बनेगा तुम्हारी बात बेजा में गुसी क्या गुसी? मैं समझ गया तुम यहां के सडक चाप गुंडे हो क्या भाई लोगThere रवाई के पैसों से पार्टी कर रहे हो इंस्ट्रॉलमेंन भी तो बरते हैं दौ अ», इंस्टॉल्मेंट नहीं भा लेकिन पीने कले पईस है तुम्हारे पास तुमोखेब बो तो इंस्टॉलमेंट मैं भर दूँगा न ओके! ओके भाई लोग ओके ये कॉंसे इंस्ट्रॉल्मेंट है तुमीना तो कहा था कि ओके है क्या हमने आप उन्हों धारी का पैसा मांगने आया इसले पिटवाया ना भाई तुम लोगों को छोड़ेंगे चलो रहे ये चारों मिलकर तेरे मनी भाई की वाट लगा देंगे आज दो बाते हुई पहले उसने उन लोगों को मारा मतलब हम उसे नहीं मार सकते दूसरा भी वह ये गदे उससे उनको मारा ये भाई को बताएंगे और भाई हमें कोट के रख देंगे यार अब हमें कोट बचाएगा तुम्हारे लाइफ की चावी मेरे हाथ ने है तो अपने कमरे की चावी मुझे दे दो उस भाई को जीने नहीं दूंगा और तुम्हें मरने नहीं दूंगा भाई की परमिशन के बिना वहां कौक्रोज भी पर नहीं मार सकता तुम्हें उने मारा तुम्हें परमिशन नहीं क्यामत को कौन रोख सकता है आज तो हमारा मर्नत है काश ऐसा होता कि दीवार के पीछे गायब हो जाते हैं अगया है कि दौना एगया है इक वाजगया है जगाया है इट प्लतो कि दौनाओगर के खएगया है उद। कि या तो ए तूम गांड़ विरब्रत्मां अभाई आपके शोक्रों को इसने मारा है क्यों बे बिना रहम मेरे आदमी को धोया बिना पर्मिशन मेरे कॉलनी में घुसा है ना कॉलनी देरे बाप की जागी रह गया येस मेरी सल्तनत है इस कॉलनी की एवन ब्यूटी मेरी है तेरी एक्सपाइरी डेट निकल चुकी और तुझे एवन ब्यूटी चाहिए लेकिन हमा पो गया बिना आपको जाने आपसे उलच बैठा आपके आदमियों को कुट्टे की तरह मारा आप यह क्या कर रहा हैं अंदर लेकिन बोलने की आदत नहीं इभी तो बोला उसके लिए सॉरी मेरी खीच रहा है कपड़े उतार के मारूंगा मुझे मारने के लिए आपको कपड़े उतारने की क्या जरूरा है वो भूल जाहिए संध्या मारम के बारे में कुछ कह रहे थे आप यूर राइट मैं आगरा हूँ और वो ताज महल एक दूजे की बिना अधूरे कुछ भी कहलो भाई आपकी जोड़ी छकास लगेगी शायरुखान और काजुल जैसी ना क्या बोलते हो भाई काजुल आप जी इतनी कुप सुरह थोड़ी है आप दोनों का रिष्टा कैसा है मै संध्या ने मुझ पर साइक Key сил कास्तर चलाया वेरा अपने सैकार्टिक्र बेइन से तुमसे 100 मार्क्स का लव टेस्ट लोंगी वाहे लव टेस्ट जानू मेरा प्यार है बैस्ट मैं जानती हूँ मैं तुमसे कुछ सवाल पूछूँगी तुम्हें बिना देरी किये फटाफट जवाब देना होगा मिलखा शिंह से भिफास्ट जवाब दूँगा जियादा फेवरेट कौन है रंबीर कपूर या शक्तिकपूर अालीअबट या आऽ्यए लिएभष ऩर्म जवान पढ़ोसन या मैं कामवाली बाई या मैं तुम्हें मैं पसंद हूँ या मेरी नौकरी कर दो किसी लड़की की आवाज है जरूर तुमारी बहु होगी हाँ गुड मॉर्निंग बहु रानी कौन बहु रानी कौन सा नंबर चीए तुम्हें यही वाला कल मेरे नाला एक बेटे ने इसी नंबर से तो कॉल किया था पागल हो गया के बुड़े दोबारा मुझे फोन मत करना सिठ्या क्या है उसने तो फोन कार दिया होने वाली बहु से ऐसे बात करो के तो और क्या करेगी है हाई हाई कार देने में मुझे देर होगी आलिया पर तुम शादी में टाइम पर आना मैं बिल्कुल टाइम पर आ जाऊंगी यह ले लेटेस चंदा मामा भू थांक्स तुम सब तो बहुत होश्यारों बेकार में निकमा समझा मैंने किस बात की मीटिंग है कर रात को इन तीनों ने मिलके अच्छा सबक सिखाया है इस मजनु को इनोंने इतना मारा कि वो अब तक ता शहर चोड़ के भाग गया होगा है लो गुद मॉर्निंग मैं उपर ही आ र हॉस्पिटल में सिर्फ डॉक्टर और स्टाफ रहेगा आवारा कुट्थ नहीं चाहिए यहां सिर्फ पेशेंट रहेंगे और उनके रेलेटिव इसे बाहर निकालो बदला लूंगा अब बोलो क्या हुआ नहीं पहले ड्रिंग्स पीएंगे ड्रिंग्स डिसकेशन एक साथ यह कोई टाइम है रात को अच्छा लगता है बिना सवाल के गटकलो भाई रामा भोतु आपको यह उत्रेगी तो गले से बात निकलेगी आप रेक अड़ा प्ले करो आप संधया माडम से मिला था है मैंने औसे का कि आप प्यार करते उन्होंने कोई इंटर isne hiking मैंने कहा पानी सर से उपर निकल चुका है उन्होंने कहा भाई क्या कर लेंगे मैंने कहा आपके प्यार में वो जहर पी लेंगे तो उन्होंने कहा कि आप डर्पोक हैं उनसे चैलेंज जीतने के लिए मैं आपको जहर पिला कर रहूंगा मैं क्यू जहर पीने लगा मैं नहीं आप अरड़ी पी चुके हैं अभी एक मिनिट पहले आपके ड्रिंक मेंने जहर मिला दिया था भागल यह क्या पिला दिया वो गया अंदर और मैं जाओंगा बिल्कुल जाएंगे उपर अब इनके साथ आए जोंट वरी घबराने की कोई बात नहीं थांक्यू दोक्टर आपके हाथों में जादू है थांक्यू वंस अगें क्यों वीरा थोड़ा जहर क्यों पिया पूरी बॉटल क्यों नहीं पी जरूर पिएंगे भाई प्यार में बॉटल तो क्या पूरा डर्म पी जाएंगे पूरा रम यहाँ मुझे डाउट है तुम मेरे लिए यहाँ आया इसके लिए मेरा प्यार होता तो युद पी लेता जहर के नाम लिए बिरने तेना सेंटेंस पूरा नहीं हो ता गया मुझे है अनु다고 है क्यों और फिल्मों की तरह यह म मैंने कब कहा शौक से मरो तुम यहीं अच्छा वह ने फोन उठा ले तुम्हें कह रहा था बहू मैं तुम्हारी बहू नहीं हो आगे से फोन किया तो तुम्हारों ऑप्रेशन कर दोंगी उस नालाएक को डॉक्टर मिल गई अपने पापा से कहो मुझे बार बार फोन ना करे याओ तुम्हारे पापा इसे बहू क्यों बुला रहे हैं क्या तुम भी इसी पे लाइन मार रहे हो चीची चीची कहके इतना गंदा चेहरा बनाया तुम्हें वह इतनी बत्सूरत लगी क्या ऐसी बात नहीं है भाई आपकी प्रेमी का है ना मेरे लिए आंटी समान है शु क्याना नहीं खाऊंगा बहुत भूक लगी है चलो कैंटीन में चल कर डिसकस करें अब भैक कुछ रहे हैं प्यार में तो लोग कुछ भी कर लेते हैं जैर का कर जान भी दे देते हैं देखो वेंगत मैं जानती हूं तो मुझे पसंद करते हो तुमने ऐसा कैसे सोच लिया य उसमें कम से कम फिल्म के हीरो जैसे लुक्स होनी चाहिए दुनिया के टॉप मैग्जीन के कवर पेज पर फोटो ना छपे ऐसा बॉइफ्रेंड किस काम का जानते हो ये कौन है दे मोस्सक्सेस्फुल हार्ट सरजिन इन दे सेट डॉक्टर विश्रांथ अच्छा दे मोस्ट इलिजिबल बैचलर ऐसा क्या 24 7 वह बिजी ही होते हैं कोई बहाद ही कॉम्लिकेटर ऑपरेशन हो तो ही अग्री करते हैं समझ गया बात कहां तक पहुँची है बात तब बड़ेगी जब वो मुझे देखेगा यह बात है आज तक बात ही नहीं हुई माई बैड लग वन साइड़ लग कोई भी लड़की उसे प्यार करेगी मुझेस कर दूंगा क्या प्रॉमिस किया था कि मैं तुम्हारी हेट करूँगा इसे हेल्प ही समझलो विल्कुल टेंशन मतलो मैं फिट कर दूँगा मैं उस हार्ट-सरजिन के हार्ट को ऐसा रेस्टल पीछे पड़ जाएगा हां कौन है वही जो तुम्हें ट्विटर की तरह फॉलो कर रहा है क्या हुआ पता नहीं क्या हुआ इसे कुछ नहीं हुआ है इतनी फिक्र मत करो उसकी मुझे पेशिंस दिखने जा रहा है बाई हाँ जाओ जो बिल पे कर देना ओके एक बात समझ में नहीं आई यह प्यार तो कॉन्फिडेंस जीतेगा यही तो है फॉर्मुला सिंपधी फॉर्मुला यही होने वाला देखती जा ना कोई तो है जो इससे जरूर हॉस्पिटल ले गया होगा कार की स्टीरिंग राइट साइड में होती है यानि दाहिनी और से उससे देखा गया होगा अगर उल्टे जो मैं कहता हूं रिपीट करो वो इस दॉक्तर अल्या फ्रम नारायन हॉस्पिटल उपसे बात करनी है मुझे आपसे एक मिनिट का टाम दे सकता हूं मैंग्जीम में आपका ऊपन हार्ट सरज़िडी पर एक अर्टिकल पड़ उसे के बार में बात करती ती हो मेरी तरीफ कर वहां नहीं है किया इसे बहुत फोना थे मुझे बोलीए इस एपसलूटील रॉंग It is absolutely wrong. What? एक्दम बख्वास है. भाकलो क्या? एक्दम बख्वास. इसा क्यों लगा? आपने अधे मिनिट का टाम गिया था. ताइम आपने अधे मिनिट का टाम गिया था. अभी बिजी हूँ, अधे गंटे में फोन करूंगी. अब कॉल काट दो. हेलो. हेलो. आधे घंटे बाद उसे फोन करना है. लेकिन अब नहीं करेंगे. क्यों नहीं? क्योंकि अभी वह तुम्हारा कॉल एक्सपेक कर रहा है. कॉल एक्सपेक कर रहा है, यानि फिलाल तुम्हारे बारे में सोच रहा है. फोन नहीं आने पर तुमसे गुस्सा होगा और गुस्सा होने पर वो क्या करेगा क्या करेगा तुम्हें फोन करेगा और माटर क्लियर होगा उसी का फोन है फोन मोद उठाना जो इंतजार करवाते हैं उन्हें ज्यादा भाव मिलता है अब बात करो हैं अब बात करो हैं तुम फोन करने वाली थी तो मैं पता नहीं मैं कितना बीजी आदमी हो येस पेशन के रिलेटू जाए हैं हां कि पूरे पैसों को इंतिजाम नहीं हो पाइसे मिलने के बाद सर्जीरी शुरू होगी वाय यू वेस्टिंग माई टाइम फोन किया करूं मुझे टेंचन हो रही है क्या का टेंचन हो रही है तुमे कहा नी सुनाता हूं चलो बहुत दिनों बाद मैंने इतना इंजॉय किया उसने विश्रान को पब में आने के लिए मजबूर कर दिया पर वो गया कहा हम मेरी थेयोरी के हिसाब से सिंपती लेके उसका दिल पिखलाएगा हम अरे यार वो फिर से भाग गया कॉन तुम भूल गई तुम्हारा पीछा करने वाला पप के कॉर्णर सीट पर बैठा जैसे ही मैं उसकी तरह बढ़ा वो मेड़क की तरह बाहर लपका और रोड क्रॉस करके मेरी आँखों से ओज हल हो गया उसका पीछा करते-करते थोड़ी जा सकते हैं थैंक्स डॉक्टर मुझे लगता है सेफ्टी के लिए दो तीन हवते इन्हें यही रखना चाहिए दो तीन हवते और सुड़ाएगा जानता हूँ आपके दिमाग में क्या खिजड़ी पकरी है आप मुझे थैंक्स बोलना चाहते हैं न मैं कह रहा था तुझसे किस मन्हूस घड़ी में मिला दिश्चार्ज मिलते ही तुझे देख लूँगा बाहर निकलोगे तब देखोगे न आग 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 जैकाली कलकत्य वाली त्यरा वचन में खाली यह क्या किया डिस्चार्ज मिलने वाला था फिर कूदे क्यों किसी ने कहा हॉस्पिटल में आग लगी है आग लगी है कल राद यहां कोई फायर एक्सिडेंट था नहीं तो को तुब थे हैं इने किसी साइकाइट्रिस को दिखाना पड़ेगा संध्या डेशिफ मेह न यह मेरा कांड है भाई कल राती मैंने संध्या मैडम से एक मीटिंग की आपकी तरफ से शादी का प्रपोजल दिया तो उन्होंने इंकार कर दिया तो मैं भी भड़क गया मैंने क आप भाई खीड के से कूज जाएंगे उन्होंने का वह डर पोगे नहीं कूदेंगे पर आपने कूद के मेरी इजट रख ली यॉर फैंटास्टिक भाई सिंप्ली अमेजिंग तुम फिर से बच गए एट फ्लोर की बिल्डिंग है फिर भी तुम सेकेंड फ्लोर से क्यों क कूदेंगे आपके प्यार के लिए सिर्फ सेकेंड फ्लोर क्या है वो टेरस से भी कूदेंगे आइफल्टार से कूज जाओं कुद तुम मिनार से कूज जाओ तीर निशाने पर लग जया ना दुश्मन अपने फ्रैक्चर्ड हाथ जोड़ता हूं आगे से मेरी हल्प मत करन ऐसा क्यों कह रहे है भाई इस वक्त तुम्हारे हाथ पैर तोड़ने की हालत में नहीं हूरे बस बचे हुए हाथ पैर सलामत रहे ऐसी विंति कर सकता हूं सुन हास्पिटल से मुझे डिस्चार्ज मिलते ही अगर तुझे इसी बेड़ पर नहीं लिटाया तो मेरा नाम वीर जैसे नहीं सोंगा अख शोएगा नहीं उबासी तो ले रहा है एक नमबर का लूचा है मेरी चेंड चुरागा ले गया एक लड़की उसे यहां लेकर आई थी वह उस लड़की का एड्रस वाला पेच पाड़ कर ले गया लेडी डॉक्टर हैद्रवाद की है मेरे ख्याल से उसका नाम आलिया है बास को फोन कर ले उसका पता चल गया है उससे कांटाक्ट हुआ या नहीं अब उसका कांटाक्ट नहीं हो पाया सर एक नंबर के बेवकूफ हो ऐसा मत कहिए सर मैं खुद के लिए कोई अच्छी गाली सोच लूँगा सर तेरे लिए तो गालियों की संत मुझे मेल कर देना लेकिन सर आप ही ने कहा थाना मेल हैक हो सकता है उसी की वज़ा से तो आज तक बच्छता रहा हूं मैं मैं कुरियर से भेज दूंगा सर अललले उसकी टेबल से आई चाय और कॉफी की भीनी भीनी खुश्बू मेरी आखों में चलके खुशी के मारे आसू मुझे आसू क्यों नहीं दिख रहे इस साल मॉंसून की शुरुवात केरला से हुई है पानी यहां पहुचने तक थोड़ा टाइम लगेगा इसकी हर बात जले भी कितरा होती है ओके देन पाते हुई अपने दोस्तों को नहीं बताओगी आज मेरी बर्दे पाटी में और वो मुझे सर्प्राइस देगा यह सब तुम्हारी वज़े से हो पाया थैंक्यू सो माच यह तो मेरा फर्स था यह क्या मतलब मैंने कर दिखाया तुम दोनों का टाका भीड़ गया तुम्हारा काम पूरा हुआ अब तुम जाओ जरूर जाओंगा बस एक प्रॉब्लम ह तुम्हारा पीछा करने वाले उस आदमी को पकड़े भीना कैसे जा सकता हूँ बहुत सुनली जूटी कहानी यहां सब पड़े लिखे लोग है तुम इससे जूट बोलना बंद करो वो देखो इसका मतलब सच में तुम्हें कोई फॉलो कर रहा है मैंने पहली बार रवी को देखा जब वो तुमसे मिलने ओल्डेज होम में आया था फिर उस दिन रेस्टरॉन के रेस्ट्रूम में दुबारा मुझसे टकराया उसके बाद कैंटीन में तुम्हें फॉलो किया और उस रात पब में भी उसका पीछा किया पर चकमा दे कर भाग किया छोड़ूंगा नहीं तुझे पिछले साथ दिनों से ना मैं अपने घर गया हूं ना ओफिस सिर्फ तेरी वचे से कौन है बता क्यूं फॉलो कर रहा है उसे मैं आलिया से प्यार करता हूं सर आशिक की छाड़ेगा भाई जब से उसे देखा है उसके बिना एक भी पल जिया नहीं जाता मुझसे इसलिए उसका पीछा करता हूं मुझे माफ करता भाई आज के बाद गल्ती से भी उसके आसप प्रब्लम सॉल्व हो गई वो लड़का तुमसे प्यार करता था इसलिए तुम्हें ताढने आता था उसकी धुलाई करके उसे भगा दिया है अब तुम्हें डिस्टर्ब नहीं करेगा चलो अब मैं चलता हूं हाँ जाओ जाओ जाना अरे यार मुझे तो लगाता तुम इ हलो पापा का मर गया था नालायक आठको एक फोन तक नहीं कर सकता मैं कली घर लौड रहा हूं सुन, तुझे नौकरी देने वाला मुझे रोज-रोज फोन खड़काता रहता है, तुझे नौकरी करना है या नहीं? आप फोन काटो, मैं उसे फोन करता हूँ. आप याद आई है, किसी बैंक से करजा लेके फॉरण तो नहीं भाग गया ना तू? अरे, तुझे नौकरी देने के चक्कर में मैंने खुद अपनी नौकरी खत्रे में डाल दी है. सर, ज़रा इंपोर्टन काम आ गया था, इसलिए यहां रुकना पड़ा है. पहली नौकरी से ज्यादा इंपोर्टन कौन सी बात है? क्या सर, अगर कोई मेरी मदद करे तो मैं उसकी मदद किये बिना नहीं रह सकता. एक लड़की ने मेरी बहुत मदद की, तो मैं उसी की एक चोटी सी प्रॉबलम सॉल्व कर रहा था. कल सुबह तक आफिस पहुँच जाऊंगा. अरे, तू आ या ना, कल सुबह तक कुछ भी करके वो सबूत मुझे पहुचा दे, चाहे तो मुझे भी मत भेज, डायरेक्ट M.D. को इमेल कर दे, इमेल आइडी मैं देता हूँ. अगर कल भेजा तो टेलीकास्ट हो जाएगा? पहले तू से भेज तो, इवनिंग फाइव ओकलॉक पर, ब्रेकिंग न्यूस, ब्रेकिंग न्यूस को टॉप टी आरपी मिलेगी. ओके सर, शाबाज आफ़तार. लीजी, लीजी, और तो डखाई. बोल, पासे रेडी रखना. रेडी, काउंट डाउन स्टार्ट. कुकिंग शो में आपका स्वागत है. आज हम आपको सिखाएंगे बैगन का भरता बना. सुने, रेडी. सर, यहां तो कुकिंग शो आ रहा है. यह हमारा ही चैनल है ना? डाडी. ए, रुक. यह तो उल्टी गंगा बह गई. रेडी चैनल के ब्रेकिंग न्यूज दूसरी चैनल पर आ रही है. चैनल चेंज कीज़े, सर. उसने हमारी चैनल को छोड़कर बाकी सारी चैनल को फुटेज बेज़ दी. बाटी आपी रेटर्न्स अफ दे दे दे. थैंक्यू. यह लोकिंग वेरी प्रिटी. Егоश प्रिटी, yes, very pretty. …'्यू …' llamतीTop सब्सक्राइब प्रिटी के करे करे के कि आप! chosen Greek asue जंग मुटेङ के करे के के मारा? यहीी है गॉला। यह इस सादेलाग की Dáइम न रिंग्री का- इन रिंग्सूप्राइब मैं भी एक गिफ्ट दे सकता हूँ यह क्या है खोल कर देखो चंदा मामा ओ माइ गॉड यह तो वही बुक है जिसमें मेरी कहानी छपी थी तुम्हारी फ्रेंड्स से पता चला कि तुम्हें यह किताब पढ़ने का शौक है इतने दिनों से उस किताब को ढूंड रहा था जिसमें तुम्हारी कहानी छपी है इसे कैसे ढूंडा कहते हैं न वे देरिज़ वेंकट देरिज़ वे लगली आज सुबह ही मिल गई थैंक यू हर महीने चंदा मामा लाओंगा बस ऐसे ही मुस्कुराते रहना जिन्दगी में हमेशा खुश रहो चलता हूं बाई मैंने साड़े साथ लाक रुपे की डामेंड रिंग दी और तुम्हें पसंद आई यह साड़े साथ रुपे की किताब ऐसा क्या है इस किताब के अंदर जो चीज दिल के करीब हो वो अन्मूल होती है यह फेलियर्स की फिलासिफी है मुझे आइडिया नहीं था कि तुम्हें इतने फेलियर्स और चीफ किसम के लोग पसंद है तुम्हें बुरा लगा इसलिए सौरी पर मैं ऐसी ही हूँ मेरी बात सही निकली उसे प्यार करने के लिए मजबूर करी दिया अपने प्यार को पाने की हेल्प करके वो मुझे प्यार के असली माय ने समझा गया मा उससे मैं कुछ कह पाऊं इससे पहले ही वो चला गया मा हम उसे कहां ढूनूगी उसका तो फोन नंबर भी नहीं हलो यह तो पहली वाली लड़की नहीं है तो कोई और है अपने नालायक बेटे से बात करनी है आपका बेटा अरे वो ही नालायक कल इसी नंबर से तो फोन किया था मां वो मिल गया है सिर्फ कॉंफर्म करना चाहता था मेरे बेटा तुम ही से प्यार करता ना बेटा हाँ आंकिल वैसे तुम क्या करती हो मैं डॉक्टर हो शानती भी हो उसके बारे में ज्यादा तो कुछ नहीं पर जानना चाहती हूं। बातें बहुत सी हैं पर तुम्हें शौट में समझा देता हूं। बच्पन से ही मनमानी करने की आदत है उसे। हाथ से 13 साल पहले अपना घर, खेती, रिष्टेदार उस नालाइक की वज़े से छोड़ कर भागना पड़ा। यह सब क्यों बता है उसे। किसी और के मुझ से सुनेगी तो क्या बीतेगी उस पर। यह कहां की बात है। और कहीं नहीं हमारे गाम की बात है। चित्तूर जिले में छोटा सा गाम है हमारा। मुन्ना। उसके घर का नाम तुझे कैसे पता। जरूर उसे ने बताया होगा तुम्हें। हलो। हलो। इस कबरिस्तान में मुन्ना दिखाई दे रहा है। नजर आए आपको। मा वहाँ दिखो। क्या हुआ बेटा। यहां क्यों सो रहे हो। ओ सुबह हो गए चला बताता हूं। गाव में एक मुर्क बच्चा है। उसने मुझे शर्ट लगाई कि राद भर का बरिस्तान में सो जाओ। और यह रिबर्न से लोटाओ। और देखने में लग रहा था। जैसे तुम डर के बेहोश हो गए थे। कहा ना के सो रहा था। तुमने मेरी मदद की। तुमसे जूट नहीं कहूँगा। मैं सच्ची में बेहोस था। किसी को मताओगी तो नहीं। वैसे आपको किसके घर जाना है। राजेश्वर राओ की घर। ओ उस महल जैसे घर में। आपका महल उस तरफ है। मेरी चोपड़ी इस तरफ है। घोचुराम चलो में सैगल दे। पिच्चे सवर। हार गया हार गया। क्यारे, तु सच में रात बर अकेले समशान में था। मुझ पर शक कर रहा है। सैकल ले दूंगा जा। और किसी को मेरे पर शक है। तुझे तर नहीं लगा। तर और मुझे सब वाली नहीं। भूतों के साथ मैंने लुका छुपी खेली। मेरे रक्षा कर रहा ह। मैं साइकल के लिए कर रहा ह। मेरे पापु कंचू से कभी नहीं तिलाएंगे। उपर पेड़ पेड़ भूत दिखा। हलो मामू। मम्मे। उसके बाद एक कबर पर आराम से सो गया। क्यों रेज जाके कबरिस्तान में सोया तू। दमाग खराब हो गया तेरा। पता नहीं कब अकलाएगी। दिन बें दिन बिगरता जा रहा ह। अरे रुको रुको अरे क्या कर रही हो रुक जाओ। थैंक्स बापू। मारने से क्यों रोका। अरे क्या रही हो जाओ। जर्ण जर्ण मुझे लेना ये। आप उसे कहा चिपकाऊगे। जहां तेरे केड़े हैं वहीं चिपकाऊगा। देखो माँ पापा। मैं तुम लोगों को स्टेशन लेने केया था। तुम लोग वहां रुके क्यों नहीं। काफी इंतजार किया लगाप नहीं आएंगे। अचा ठीके ठीके बड़े बुजर्ग कुछ कह दे तो बुरा मत मानना ओके। चलो आज़ा बिटा आओ चलो शादी करने के दस साल बाद ये राज बता रहे हो। आप छोटे घर की बेटी को नहीं अपनाएंगे। इस डर से मैं चुप रहा। सोच कैसे लिया किसे अपना लेंगे। मेरे डर और इस घर की मर्यादा ने आज मुझे बहुत बड़ी मुश्किल में डालती है। इसे घर में रखने से खांदान का नाम कलंकित हो जाएगा। मेरे लाए रिष्टे का क्या होगा। हम इसके लिए रिष्टे लेकर आए। इसी वज़े से इसे आज अपना सच बताना पड़ा। अब कोई कुछ नहीं कर सकता। बहु को अंदर ले जा। आलिया। चलो अंदर। तो क्या आप इसे सुईकार कर लेंगे। कैसे सोच लिया कि एक छोटे परिवार की औरत को बहु बना लूँगा। तेरा एक ही बेटा है। उसे अलग तो नहीं कर सकते। लेकिन उस औरत को तो बहार भेका जा सकता है। खाना दो मुझे। पापा मुझे नहीं साइकल चाहिए। पहली साइकल कहां गई। एक शर्ट मैं हर गया। यह उमर इस शर्ट लगाने की। आपने भी क्रिकेट के सट्टे में बहुत पैसा डुबाया था बापू। जवाब देतर। मैं इस घर में नहीं रहूंगा। जा रहा हूं मैं। तुने तो बुला घर चोड़ेगा अब यह कपड़ी के उतार रहा है। जो काम करूंगा स्वाभी मान से करूंगा। आपके कपड़े आप ही को मुबार्ण। तु यह मेरा सच्चा वारिस है। दूसरी तरफ आलिया मुन्ना के स्कूल में दाखिलाले ने पहुच गई। मुन्ना उसे वहां देखके ऐसे खिल गया जैसे LED लाइट। उसने प्रिंसिपल से सिफारिश की। सबसे पड़ाकू लड़की के बगल में उसे बिठा दिया। और सारा पिछला पुराना होमवक्त खमा दिया। आलिया ने पूछा कि उसने ये सब क्यों किया। तो पता है अपने हीरो ने क्या का। मन्ना की जो इत्तुसी हेल्प करता है, मन्ना उसे कभी नहीं भूलता है। खा खा के बैल हो चुका पिछेश्वर आलिया को तंग करने का कोई मौका नहीं छोड़ता था। स्कूल में उसका टिफिन खा जाता था और घर पर उससे पैर दबवाता था। कुली की तरह उससे स्कूल बैक भी उठवाता था। हारे हीरो ने यह सब देखा हाथ में पैंसिल तूटी और पिछेश्वर राव की किस्मत फूटी। पिछेश्वर आच तेरी मर्जी से अगर आज सुश्यर्थ हारा तो आलिया को तंग मत करना अगर मैं हारा तो यह साइकल तेरी हो जाएगी। जड़कियों वाली शर्ते नहीं चलेंगी कोई मर्दों वाली बात कर। फिक है जो हारेगा वो एक साल के लिगा और छोड़ देगा। अरे तेरा तिमाग ठीकान है ए यह हुई ना मर्दों वाली बात हारने वाला तेरा साल तक गाह में कदम नहीं रखेगा। लग गए और इस तरहा रेस शुरू हुए है मजीद किया है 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 ए पिच्षवर गाउ चोड़ने के कोई जरुद नहीं बस आलिया को बरिशन हाँ वो तर सच में जा रहा है यार उसकी घरवाला को पता चल गया तो कैसे पता चलेगा? कौन बताएगा उन्हें? अगर मैंने बता दिया तो रुग जा लक्ष्मी ब्रेकिंग न्यूस घर पॉच गई और धनेजवर का खून खौल उठा मुन्ना के बाप की हवा टाइट हो गई घर पर ताला लगा के पूरा परिवार भुर्ण हो गया मेरे पीछे से मेरे खेट समाल लेना जिन्दा लोटा तो फिर बात करेंगे पर घरवालोंने आलिया को कसूरवार माना तोटी सोमर में स्वयम वर रचा के दो लड़कों में लड़ाई करवा दी अच्छे परिवार का खोन हो ही नहीं सकता अगर थोड़ी भी शरम बाकी है तो अपनी कुलक्षणी बेटी को लेकर यहां से दफाओ जाओ लक्षमी इस भेजज़ती को बरदाश्ट नहीं कर पाई और अपनी बेटी को लेकर बहां से चली गई क्या हुआ? कहां जा रही है? महामुली से बात हुई तुम्हारी बेटी से गलत ही हुई उसे प्यार से समझा रहा था तुम्हारी पत्नी को इतना बुरा लगा कि हमें खूब घरी-खोटी सुना दी और अपनी बेटी को लेकर जाने लगी क्या हापता था कि बड़ों के लिए इसके मन में सम्मान ही नहीं तुम तो इसके पती हो जाने से पहले तुम्हें पताना भी ज़रूरी नहीं समझा देख लिया इसका असली चरित्र नहीं, मैंने ऐसे कुछ नहीं कहा अलिया, अलिया, कहा जा रिये तू और रोग्यों रही है तुमने वो शर्ट क्यों लगाई तेरे लिए लगाई मुझे कई तंग करेगा तो मुझे परवा नहीं तुम्हारी वाज़े से मेनी मा की बेज़्जत ही हुई उन्हों ने हमें घर से निकाल दिया जर्ट मैंने सच्छे कहीं और चली जाओ अरे मुन्ना, तु ये किस से बात कर रहा है, है? कौन है ये लड़की? थोड़ी कुछिया मिलना शुरू हुई थी तो मैं सब खतम कर दिया मुझे तुम्हारा चाहरा नहीं देखना ऐसा मत बोल, ये तो आने वाला वक्त बताएगा हो सकता है मैं तेरे बच्चों का बाप बनुदी अपास बन कर चल अभी आएंसे दिन पर दिन बिगरता जा रहा है, चल तेरी वज़े से कहां छोड़ना पड़ रहा है दक्का मत है बापू, छोड़के चला जाऊँगा च्छोड़के चला जाएगा, कहां जाएगा तो आए अरे ये तो सच में चला गया बहुत भूक लगे एक निम्बू पानी दो ना क्यों हो तेरे माबाब नहीं है, क्या है ना, मगर मैं घर से भाग कर आया हूँ मा ये बैंक मुझे दे मा कोई जरूरत नहीं भारी है क्या हूना सर, आज उस लड़की को मार दूँगा क्या नाम है तेरा? रवी शंकर रवी शंकर, इतने दिन हो गए लेकिन आप तक उस लड़की को मार नहीं सके ये सब काम छोड़ दे और सितार बजाना शुर कर जाता तो बहुत पहले मार चुका होता है पर ओडर्स थे मर्डर में आपका नाम किसी भी तरह नहीं आना चाहिए और मर्डर प्री प्लाइन नहीं लगना चाहिए इसलिए मैंने उस लड़की का पीछा किया लेकिन कुछ हुआ नहीं आपको बताया था ना एक लड़का पहले से उसका पीछा कर रहा है वाइफाई की तरह हमेशा उसके साथ चिपका रहता है अब वो लड़का चला गया है इसलिए आज उस लड़की का काम तमाम है बेटी बेटी हमें माफ कर दो बेटी अपने बेटे की तरफ से मैं माफ बंगती अरे ने यह क्या कर रही है ना ही घर से बाहर निकल रहा है और ना ही हॉस्पिटल जाकर अपना इलाज करा रहा है आप मुझे उसके पास ले चलिए मैं उसका इलाज करूंगी ठीक है चलिए कार में बैठे वो रही आलिया मेडम वो वीडियो बनाने वाला और उस लड़की का यार दोनों एक ही आदमी है उसके हो अग घस सब्सकर को जस महां है वो अगचको मैं डापła खब बाप झाल वो इसंस वो रहा के Кाव वो व powerful वो जईदिखills तेरी लव स्टोरी पर भरोसा करके तुझे माफ कर दिया लेकिन फिर मेरे दिमाग का बल्ब जला उस दिन हाता बाई के दोरान तुने अपने पीछे को छुपा कर रखा था क्या रखाता तुने दिखा मुझे मैं यही एक्सपेक कर रहा था जब कोई किसी से प्यार करता है तो गन लेकर फॉलो करेगा उसे मारने का इरादा है न सिर्फ उसे ही नहीं तुझे भी मार दूँगा तुझे भसाने के लिए ही मैंने यह एड्रेस दिया था स्थरी मैंने भी मैंने थुझे लिन के सी है तुझे लो डिए तुझे रुझे stadiumila हσforcement देखो, वो मेरे बेटे को फिर से मारा है जा अचिवायो चलो पिचाजा मेरे साथ रहो, परना मर जाओगी क्यों बुलाये ऐसे जाहों से मारा यह सब, ओ नू डरो मत, मैं हूँ न यहाँ, किस्टे डर रही हो है, आलिया आलिया, आलिया, सुरो आलिया, सुरो रागो राट चोड़ दा मत, उस लड़की काओ यह सुरो जाँ तरी बजसे कि ना लॉस्व आपन काओ आलिया, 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 आलिया आलिया, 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 आलिया ाई पर अज़ वे तर तक रही हा। अज़िया झाल है तो हुआ है ऐढ़न बाद है है और आप रह अङए यड़ एख जड़ जड़ प्रूट यड़ सुव खूझ जड़ जड़ अग एक्स्क्यूज में में रोटपर कैसे जाना है इदर से में रूट इस तरफ प्रिख को और यह हाँ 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 वो मुझे बारते का मुझे बचा लो रुख जो रुख जो रुख जो रुख जा अबे ओट नाटक करना पंद कर ओट ये नाटक नहीं कर रहा नाटक तो तुम कर रहे हो मैं मुझे ढूनते हुए तुम मुझे तक पहुची गए पहले अपने प्यार का जहां सा दिया और जो मुझे सच में प्यार करते हैं उन्हें मार रहे हो क्या तुम उझसे प्यार करती हो? अब नहीं करती, असलियत जानने के बाद बिलकुल नहीं, कभी प्यार नहीं कर पाऊंगी तुम असलियत नहीं जानती, ये आदमी तुम्हें मारने आया था कहानी आ मत सुनाओ, पता नहीं बजपन से कितने जुट बोल चुके हो मेरा बचपन बरबाद कर दिया, मुझे अपने परिवार से दूर रहना पड़ा मेरी माने अकेले कितनी तकलीफ है सही पर अब बस, इनाफ इस इनाफ, आज के बाद में तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहती आलिया सुनो तो, आलिया बताओ, वो मर चुकी है फिर बच गई पापा, एक आदमी दिवार बन के खड़ा है कौन है वो? तुम्हें जानता तक नहीं था तब भी तुम्हारी मदद की अब तो तुम मुन्नी हो ये जान क्या हूँ जान देकर भी तुम्हारी हिफासत करूँगा टीवी चैनल्स में दिखाए गए फुटेज के बास अपोजीशन के भारी विरोध के चलते मिनिस्टर दिलेश्वर राओ ने स्पीकर को अपना त्याग पत्र सौप दिया है मेरी बात तो सुनिये पापा कदा का ही का किसी काम का नहीं है पूरी दुनिया के सामने नंगा कर दिया पूरे देश ने तमाशा देगी पापा वो बात नहीं है तुम मेरी गद्धी को समाल लोगे ये सोच के तुमें एमपी बना कर रिटार्मेंट ले लिया तुम घर पर ही ठीक हो अब तुम देखना इस शो को अपने तरीके से चलाऊंगा मैं आप चिंता मत किजी मैं सब कुछ समाल लोगा बजरंग तुम आ गए फिर से मिस कर दिया खबर मिल गई थी समझ सकता हूं मैं सौ हाथियों को मारना सरल है लेकिन एक चुहे को मारना कटिन है लेकिन ये बात मेरे बुढ़ेब आपको समझाएगा कौन खराब किड्नी की वज़े से दस बात टॉइलेट जाता है और उस बात का गुस्सा मुझ पर निकालता है नहीं समझेगा चिलना ने को मना किया है चलो आओ गुपता साब कुछ कहना चाहते रुमाल हटा जल्दी हटा मुझे छोड़ दो टॉर्चर की क्वालिटी अप्टू दा मार्क है ना चोड़ दो मुझे कैसे छोड़ दू दिल में गुस्से का लावा फूट रहा है मैंने उस वीडियो को टेलिकास नहीं किया मैंने उस टिंग आउप्रेशन का ओडर नहीं दिया था तिरुपती यूनिट के रेपोर्टर्स ने ये करवाया ये जो कुछ भी हुआ है उसमें मेरा बिलकुल भी हाथ नहीं था जो तुमने का उससे कुछ याद आया बजरंग इसने तो 30 करोल मांगे थे लेकिन तुमने कहा 100 करोल मांगो 30 नहीं 100 करोल मांग 50 मेरा, 50 तेरा बाकी मैं समाल लूगा इससे हमेशा छोटा भाई जैसा प्यार दिया लेकिन ये घददार निकला यह मेरी पुरानी आदत है बेवकूपन के रहना ता कि ऐसे दुश्मन घलत फहमी में रहे और तुम्हारी जैसी घलती करें मुझे बाफ कर तो मैं तुम्हारे पैर मारता हुआ है वापो किस में तम जो मुझे मारे मैंने कुछ गलत किया क्या नहीं मेरे बेटे ने कुना किया उसकी सजा उसे मिल गई इसके इलावा और एक दुश्मन बाकी है जाओ ढूल उसे सर वो लड़की शादी अटेंड करने महभूब नगर जाने वाली है उड़ा दो उसे क्या हरे, ये हाद הईना वाहरा रे, ये एसा लड़ा कर दोJack क्या है, झालो हरे येल एक बार दोने आर लड़की है आलिया मेरी बात गौर से सुनो, मिनिस्टर दिलेश्वर राव तुम्हें मारने की कोशिश कर रहा है वो मुझे क्यू मारना चाहेंगे? क्यूंकि वो तुम्हारे अंकल है ये लो, देखो इसे मैं बहुत दिनों से तुम्हें मारने की प्लानिंग कर रहा था और ये काम मुझे दिल लेशवर ने करने को कहा था उडाडल ठोप दे जल्दी प्लीज चलो क्या कर रहे हो चलो जब तुम्हारी फैमली ने सालों पहले तुमसे सारे रिष्टे तोड़ दिये थे तो फिर तुम्हे मारने की कोशिश करने का क्या लोजिक इसका जवाब तो तुम्हारी फैमली से ही मिलेगा जब तक सच पता नहीं चलता संभल कर रहना होगा तुम बिना किसी स्वार्थ मेरी मदद कर रहे थे और मैंने तुम्हें गलत समझा आम सॉरी बच्पन के आदतें इतनी जल्दी नहीं शूटती चलो मुन्य कहानी में ट्विस्ट विलन की गाउ में हिरो हिरोईन की एंट्री अपनी पकाओ कानी से हम लोगों को मारने की बज़ाय सीधा उस विलन को क्यों ही मरवा देता जरूर मरवाऊंगा एक धासू क्लामेक सुचने की बाद साबकी वाट लगाऊंगा हर हॉल में मेरी फिल्म लगेगी बेस्टोरी का एवड मुझे ही मिलेगा लेकिन आप भूल गया स्टोरी कहा तक पोँचे ती हरो हरुन विलन के गाओं आते हैं हरो हरो क्यों नहें रहे एक अशाान्त गाओं में शान्ति लाने के लिए लेकिन हरो कहां से लाएगा शान्ति की तो शादी हो चुंकी है न देव programs जेंगल के शेरो को हमारा हीरो भीगी बिल्ली बना के रख देगा लास्ट में मेरे डालाग बोलके वो औसकर उठा लेगा भाई लो कहानी किस मौर्दे पहुंची हीरो हीरो इंग गाड़ी में गाहों आते हैं सही बोला यह लोग कोन है बाइक रास्ते से हटा नहीं हटा है तो क्या कर लेगा मार खाने के बाद हटाएगा मुझ से पंगा बतलब सिधा यमराज से पंगा अरे तेरी तो तू तड़ाक से बात करता है मुझ पर के तेरा दूद का कर्ज है बिल्कुल है दस पेंसिल तीन जोमेट्री बॉक्स और दो सो कंचे दो सो कंचे ओवे गधे ठीक से देख मैं मुन्ना हूं तो मुन्ना है कि मामुली उसके लिए एक टेस्ट लूंगा और वह क्या टेस्ट है एक ट्रेन मेरे गाहों से ग जिस दिन उन्होंने तुम्हें और तुम्हारी माँ को घर से निकाल दिया चाहा कर भी मैं कुछ नहीं बोल पाई कुछ दिन बात मैंने तुम्हारे पापा को सब कुछ सच सच बता दिया उन्होंने घर छोड़ने की बात की रुको कल चले जाना पहले मेरी चिता को अगनी तो दे दो फिर जो मन में आये करना ऐसा मत कही सब को लगा कि वो कुछ दिन बात दूसरी शादी करने के लिए राजी हो जाएगा लेकिन नहीं उसने तुम्हारी मा की याद में अपनी पूरी जिन्दगी बिताने का फैसला कर लिया उस गब में वो दिन राज शराप पीने लगा तुम्हारे दादा को अपने भाई और अपने बेटों की साजिश का पता चला कि किस तरह वो खानानी बिजनेस में बेईमानी कर रहे थे एई कुछ महिनों बाद तुम्हारे मा के लिखी चिठी दादा के हाथ लगी उन्होंने वो पढ़ी आपने मुझे चोड़ दिया पर मैंने हार नहीं मानी आपकी बेटी को डॉक्टर बनाया मैंने ये बताने के लिए चिठी लिखी कि मैं मौद के बहुत करीब हूँ मुझे कैंसर है कुछ दिन बाद मेरी बेटी अनाथ हो जाएगी एक बड़े खानदान का हिस्सा होकर भी अनाथ हो जैसा जीवन गुजारेगी उसे आपकी प्रापटी की जरूरत नहीं है बस त्योहारों पर आप उसे अपने घर बुला लेना आपने अगर इतना भी किया तो मैं सुकून से मर पाऊंगी कि मेरी बेटी का भी एक परिवार है यह मरने वाली की आखरी खाहिश है मुझे यकीन है आप इसे पूरा करेंगे उसी दिन तुम्हारे दादा ने वकील को बुला कर अपने हिस्से की जायदा तुम्हारे नाम कर दी आज के बाद मेरी पूती एक राजकुमारी की तरह इस घर में रहीगी सरवेश्वर मेरी पूती को लेकर आओ सो रहे हो क्या ठीक है देबर जी जहां वो लोग थर्मल प्रोजेक्ट शुरू करने वाले थे उन्हें पता चला वो जमीन तुम्हारे नाम पर है खांदानी जैदाद एक छोटे परिवार की लड़की को मिले ऐसा होने नहीं दूगा मैं हेई उस अनात को ढून निकाल और मार दे और ख्याल रहे इसमें हमारा नाम नहीं आना चाहिए मुझे कोई प्रॉपर्टी नहीं चाहिए उनसे कह दो जहां मुझ आएंगे मैं साइन कर दूगी पर यही तुम्हारी माँ और दादा की आखरी इच्छा थी दादा तुम्हें एक राचकुमारी और मा उस परिवार का हिस्सा बनाना चाहती थी आलिया, उस पिता के पास नहीं जाना जो सिर्फ तुम्हारी यादो के सहारे जीर है मैं अपने पापा से मिलना चाहते हूँ उन्हें गले लगा कर रोना चाहते हूँ लेकिन बस कुछ मत कहना मैं तुम्हें तुम्हारे पापा से मिलवाऊंगा और उस घर में भी ले जाऊंगा इतना ही नहीं तुम्हें उस घर में राज कुमारी का दर्जा दिलाऊंगा यह जानते हुए भी कि वो हमें मारना चाहते हैं उस घर में कैसे जाओगे यह मेरी जिम जब मत कैसे की, शादी का पहला कार धनेश्वर को जाता है, और उसका जो बड़ा बेटा है, दिलेश्वर हो, बाप से भी बड़ा शायतान है, और छोटा नवाब है, जंग मेश्वर हो, चिन्दी से मैटर पर भी मुर्डर कर देता है, ठाने का जमाई है वो, एक लड़की न सुवाग राद को उसके पती ने मजाग में उसे फुटबॉल के दिया, फिर क्या था, रोनाल्डो की तरह ऐसी किक पड़ी है, कि पता ही नी चला पती कहा चला गया, इस गर में एक से एक नमून है रहे, एक मिनट, 13 साल पहले जो लड़का घर से भागा था, उसकी कोई आज तीरा साल बाद आपका पूता घर लोट है उससे सवाल करेंगे, तू बैटे-बैटे आडर किसको दे रहे, तू है कौन, पिचेश्वर, पिचेश्वर होने की क्या गैरेंटी है, आप जंग मेश्वर चाचा है, उसकी क्या गैरेंटी है, चुप रहा हो, देखो इसकी कमर के नीचे तिल है या नहीं, 13 साल के बाद ल तेरे, मेरे प्यारे पूते, रूख जाना, सुनिये जी, इसमें सारी आप वली हरकते हैं, हेई, इधर आप इतना सालों तक कहा था, नाकपूर में था, नाकपूर में क्या कर रहा था, शुगर फैक्टरी में शुगर की टेस्टिंग करता था, बेटा यहां, अब बेटा यहां दा रहा है, यह बताओ ममी का है, बेटा वो मर चुकी है, यह फ्रेश मा है, हां, मेरी उमर की लड़की स वो कहा है निकल लिए और वो दिल्ली जाजा वो भी टपक गए गया बड़ा भाई मिनिस्टर बन चुका है ऐसा चीटर मिनिस्टर नहीं बनेगा तो के स्कूल मास्टर बनेगा शांत जाके खाना खाले छोटे मालिक भोजन ग्रहन करने से पहले हात मुझ धोले तो एक्स्ट् लगने के बजाए हाथ मुझ धोलीजिये ना अरे देखो मेरे वह आ गए यह कौन है मैडम के पती इस घर के घर जमाई अरे ऐसा मत कहो यह ज्यान मूर्ति ध्यान मूर्ति हैं कहीं इनका नाम गुरु मूर्ति तो नहीं पकड़े हैं लेकिन मैडम इन्हें सेमी स्वामी जी क अरे स्वामी जी आशिरवाद देखो उठो बालक उठो अरे बेटी यह बालक कौन है बचपन में घर छोड़कर भाग गया था वह पिच्चे श्वार दिखाओ अरे आशिरवाद ले ले परम ज्यानी से बात करना मोक्ष मिलने के समाना और क्या वाद ज्यादा से ज्यादा से ही मिलता है उनको आराम मुझे भूल जाते हैं लेकिन आर्थी करना नहीं भूलते आर्थी आर्थी जब भी पूचा आर्थी और आराधना करके आते हैं इनके चेहरे का तेजी कुछ और होता है आप सब एक मिनिट के लिए अंदर जाइए मुझे इससे कुछ ग्यान की बात करनी है जैसा आओ बेटा जरा एक शन के लिए अपनी सूरत यहां घुमाओ तो आशिर्वात दीजी अभे तू अच्छा पैजान लिया तू तो पिछेश्वर नहीं है नहीं हूं सब लोग यह आजाओ जल्दी आओ मुझे कुछ बताना है आप ही आइए कुछ पोल खुलनी है क्या करने की कोशिश कर रहा है तू मेरा पोल कैसे खुल लेगा मेरी पोल खुली तो तेरी भी लंगोटी चूटे की तेरे मस कॉन सा सीक्रेट है तो ए ग्रेट सीक्रेट बताएगा मैं तेर अधरोसा कौन करेगा दांस बारवाले सीसी टीवी फूटेज एक साल तक रखते हैं अगए सभी लोग आ गए इतने प्रतिभाश अली बालक को देख की कविता याद आ गई घर का प्यारा पंची क्या कहा घर का प्यारा पंची जाहे नौर्ध जाए नौर्थ जाए नौर् तेरी तो कहां गया कहां जा रहा है नकली पिर्चेश्वर अरे बातरूम जाना है से मैंने तुझे से बहुत फॉट देखिये मैं तुझे सीरा करके रहूंगा तेरा प्रवचन मतलब बिगारी का इंडियन एकोनॉमी पर लेक्चर है माफ करना छोटे मालिक ये गेस्ट बातर हा सल्मान भाई के बारे में थोड़ा बतता है सल्मान के भाइ का नाम बता हमन का भाई है इस बैमान के साथ मेरी बाते ंचनुने के भारव बत इतला-घ पा करणे पाखनडी हॉत हम दूसररा राज ये पाखन कर दैके बताता हूं 지 reduce किया एक्ष्ट बागी दिनों में आर्थी करने जाते हैं येस मैं उसे आर्थी का बेटा हूँ वो तो मेरी मम्मी ने राज बता के मुझे यहां भेजाए यहां स्वामियों ने करनाटा करके पूरी फैमिली को लू बनाते तुम घर वालों को सच क्यों नहीं बताते अरे बताने से भी क्या हो होगी अब आयना मतलब की बात पर क्या मदद करनी है तेल में फूफा तुम निकलो वा अब तक मेरे हिस्ट्री जोगरफी निकाल रहे थे अब अपने मतलब की बात आ रही तो भगा रहे हूं हो जी सर कहिए सर आवतार स्टिंग ऑपरेशन करने वाले के डीटेल्स हैं क्या तुम्हारे पास वोसे टीवी पर दिखा के नाशनल हिरो बनाना चाहता हूं है ना सर मेरे पास उसका एप्लिकेशन फॉर्म है अभी निकाल कर देखता हूं मिल गया सर तुरंत उसकी डीटेल्स फॉरवर्ड करो ठीक है सर लिकिन सर ये वीडियो हमारी चैनल को छोड़ कर बाकि सारी चैनल पर रन हुआ है उजे तो ये भी पता है सर कि आपने उस दिलेश्वर राव के साथ करोड़ों रुपे में सीक्रेट डील की है ये कोई अफवा नहीं है मेरे पास प्रूफ है सर छी छी वो दिलेश्वर राव महाचोर है करप्थ है क्रिमिनल है उस गंदी लाली के कीड़े के साथ आपने कैसे हाथ मिला लिया सर शुक्र मनाईए ये खबर मैंने अभी किसी और को नहीं बताई उस दिलेश्वर को भूल जाओ और उस लड़के की डीटेल्स फैक्स करो नहीं कर सकता सर आप मेरे टेस्ट में फेल हो गए सर मैंने तो बस अंधेरे मे मुझे वीडियो लाने वाले की डीटेल्स दो इसका मतलब है आपका और उस ब्रश्ट नेता का कनेक्शन है मुझे तो यखीन है वो गंदी नाली का कीड़ा आपके आसपास ही खड़ा है मैं अप्लिकेशन फाड़ रहा हूं सर अई सुन मम्मी अगर फैक्स नहीं भीजा त फिर तू उससे मुकाबला करना कुट्टे की तरह मारना किसे कहते हैं वो तुझे समझाएगा चुकर चुड़ो चुड़ो मुझे चुड़ो चुड़ो कि दिल आ गया इस पर मेरे को भाव नहीं दे रहे थी तो क्या इसको जबरदस्ती मंडप से उठा कर ले आया किसी भी अरे-गे-अरे को इस घर में लाएगा तूने भी तो यही किया था अपनी बराबरी मुझे करेगा तू क्यों ना करूं वह सब छोड़ तू इससे शावी करने वाला है ची ची शादी की बाद किस ने की कुछ दिन मौच करूंगा फिर बाहर फैंक दूंगा मुझे लायक नहीं रहेगी शाबाश तू तो मेरा सच्चा पोता है यह तो वही लड़की है पब में देखाओगा किसी मंदिर में देखाओगा यह ना यह मेरा प्रवजन सुनने आती थी अबे चुप आपका इखून है इसको सबक सिखाने के लिए शादी के मंदप से उठा लाया अगर इसे जबरदस्ते उठा लाए हैं तो यह बताईए कि यह रोग यूने रही है तेरी आंकों में आंसु क्यों नहीं है आप खुश है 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 इसे अंदर ले जा है है मैडम मुझे अपने पापा से मिलना है अभी जाओगी तो इन लोगों को श्रक होगा कुछ दिर रुख जाओ अञे मिलके गम संध्यमन से बात कर लूँ मेरे फ्रेंड्स परिषान रहे होंगे हेलो अल्या कहा हो तुम् कहां लेकि गया वह तुम्हें पिचेश्वर पूरम लकर आया है तुरुपती के पास बाकी बाते बात में बताऊंगी और डर ढूल कोई किसे बाते कर रही है अब वो कभी घर नहीं लोटेगी चल अंदर जा उस सिर्फ फिरे ने आलिया को किड्नैप कर लिया है तुम्हें एक मर्द की तरह उसे बचाना होगा वो एक बच्चा है मेरी मार से कहीं मर न जाए अगर तुमने उसे बचा लिया तो मैं तुमसे शादी करूँगी कल तक उसका नाम राशन काड से कट चुका होगा कोई भी न्यूज चैनल देख लेना सब जगे यही ब्रेकिंग न्यूज होगी इसे तुम्हारी हेल्प के लिए बुलाया है मैंने आलिया ने उस फ्रॉड पर भरोसा किया दुनों मिलकर उसे बचा लाएंगे एक गाड़ी में चलेंगे तो पेटरोल की बचात होगी हाँ अब यह बाहर निकाल जल्दी बाहरा तुम्हारे विधान सभाज इतने बड़े घर से डरने वाला नहीं हो हिम्मत है तो मुझसे समना कर बाहरा उस सबक्षात गुंडे को मेरे हवालेकार अभी यह कौन है कॉमेडिन्स की कमी थी जो ही आगया क्यों बेख चिर्कुट इस अबला को किड्नाप किया रुक अभी तेरी ख़बर लेता हूँ यह जोकर कौन है लड़की का बाब है और वो दूसरा इसका मंगेतर है इनके सामने से तो इसे उठा लाया था मेरी होने वाली बीबी को किड्नाप किया इसने इंस्पेक्टर, गो एंड अरेस्ट इट फेलो, ब्रिंग देट क्यूट गल तो मी थोड़ी तर चुप रहेंगे सर सर, कंपलेंड है कि इस गुंडे ने इस लड़की का किड्नाप किया है क्यों मैडम, क्या ये सच है अगर तूने उस इंस्पेक्टर से सच कहा तो तेरे बाप और होने वाले पती को यहीं सिंदाकार दूँगा ये जूट है, मैं अपनी मर्जी से यहां पर आई हूँ हेलो हेलो हेलो, कान में फुसफुस आया वो बेबी डरी हुई है मुझसे पंगा मतले, पूरे स्टेट में मेरे नाम का टेरर है यहां का सीएम मेरा बेस्ट फ्रेंड है यहां के गवर्नर के साथ बच्पन में मैं कंचे खेलता था और पीएम मेरा क्लासमेट था अरे रे, देखो इसके मासूब मुखडे को इसे किड्नेप करने का सोचा भी कैसे खुटागर्जी करता है, मैं हो ना हम चलते हैं सर, गाड़ी स्टार्ट कर तुम्हारी जोड़ी परफेक्ट है, मैं चलता हूँ मैं भी चलता हूँ रुग्जा, इस टिंगो को उठाकर अंदर ले आओ, बड़ा सीम से लेकर पीम तक का रिष्टा बता रहा था, अच्छे से खातिरदारी करो इसकी बात्रूम, है, बात्रूम करके आया हूँ, नहांके भी आया हूँ अगर उसे चुप नहीं कराता, तो हमारा मिशन यहीं खत्म हो जाता, मैं अभी डॉक्टर विश्रान को फोन करके सच्चाई बता देता उसकी कोई ज़रत नहीं क्यों, तुम्हें डर लग रहा है, देखो, वो तुम्हारा होने वाला पती है, उसे तुम्हारी फिक्र है, मैं उसकी जगह होता, तो मुझे भी फिक्र होती रुको, मेरी बात सुने के बाद फोन कर लेना मैं तुमसे प्यार करती हूँ मैं तुम्हारे बिना नहीं जी पाऊंगी अगर तुम मुझसे प्यार नहीं करते हो तो उसे फोन कर लो मैं क्या कहूँ कुछ कहने की जरूरती तुम पास हो इतना ही काफी है हलो संद्या वीरा तुमने फोन नहीं किया मैंने सबकी अच्छी खासी धुलाई कर दी है डॉंट वारी आलिया को लाए बिना नहीं लोटूँगा वो लोटने के बाद बिना वक्त गमायत तुमसे शादी कर लूँगा ये मैटर मीडिया तक नहीं पहुचना चाहिए कहो तो पुलिस कमिश्टर से बात करूँ बिल्कुल नहीं ओके उसका नाम मुन्ना है आलिया मैडम के बच्पन का दोस्त है हम उसके बारे में कुछ नहीं जानते अपनी मागी किसम सच कह रहा हूँ ए चलो निकलो याँ से तेंक्यू सर चलो पापा से मिलते हैं कितने दिनों बात आएं पापा का है पीछे वाले बागने हैं । युझाarla याला याला युझा आएं युझाँ युझाँ युझा साले साब आज कैसे आना हुआ जब तक मैं आना कहूं बाहर मत आना कैसे इंसान हो एक शर्त के लिए कोई घर छोड़ देता है अपने हर वचन को निभाने जाओगे तो दुनिया नोच डालेगी जाओ अच्छा मैं जा रहा हूँ कुछ कहेंगे नहीं सब लोग जाओ तेरा नाम दिल्लेश्वर इसलिए रखा कि दिल्ली पर राज करें इसलिए नहीं कि पावर खोकर घर पर पैट जाए ठीक है मेनेस्टर की पोस्ट गई पबलिक की सिंपैती नहीं जानी चाहिए आपकी उम्मीद पर खरा उतरूँगा आपकी इसत नहीं जाने दूँगा सर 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 ओई मिनिस्टर यहां इस तरफ देखिए आपके लोगों ने एक लड़की को किड्नैप किया और तो और मैं उसे चुड़ाने आया तो मुझे भी बातरूम में बंद कर दिया सर आप से रिक्वेस्ट है कि मुझे बाहर निकाले आपका फैन हूं सर जाके देखो उस लड़के ने किसी को किड्नाप कर लिया क्या तुम्हें किड्नैप करके लाया है ना तुम कंफुर्म हो इसी को बुला रहे है बार चल अल्या गो साब बुला रहे है गो अल्या अल्या थपको बुला रहे हैं यह हैं कि लग्नापका लेक्नाप का लिगां यह वो लड़की नहीं है तुम अंदर चलो अंदर चलो आओ कोरे में यह रही वो लड़की कौन लेकिया ऐसे जंगम चाचा क्यों लेकिया आया जंगम चाचा की शादी होने वाली थी यह वहां पहुँच गई और उनकी बुराई करने लगी शादी कैंसल करवादी फिर क्या मामा को गुस्सा आ गया सीधा इसे उठा कर यहां ले आए जा जा घर के अंदर या बाहर अचा ठीक है अंदर जाती हूँ बातरूम वाले को लेकिया सर थैंक यू सर चलता हूं सर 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 एक रिक्वेस्ट है सर आपके साथ एक फोटो लूँ सर सफेद दाड़ी फोटो ले सर इस बेटर सर कीच चेरे पे स्माइल लाए ना सर ऐसी लड़की से क्या वो शादी करता जाओ मुझे मारा क्यों हूँ यह पीछे क्या देख रहा है वे इसी तरफ से ना है बैक टू बाथ्रोम नमस्ते भाई आपका भाई भाई यह मुझे यह बताओ यह मुन्नी के बच्पन का दोस्त कौन है अरे हाँ वो कोंडर प्रसाद का बेटा मुन्ना उसी की विज़े से पिच्चेशर को गाउं छोड़कर चला गिया था हाँ यह सच है मैं प्रसाद का खेच संबालता हूं लेकिन ना ही वो अपना हिस्सा लेने आये और ना ही मुझे उनके बार में कुछ पता है मैं आपसे जोट क्यों बोलूँगा आखिर मुझे इस गाउं में रहना है एक बार प्रसाद ने मुझे फोन किया था और अपना बैंक अकोर्ड नंबर भी दिया था इसके आलवा मुझे कुछ नहीं पता भया या कुंडल राओ रहता है क्या वो अब यहां नहीं रहता वो गाउं छोड़के चला गया बैंक जाके उसका अड्रेस निकल वाओ बैंक के पास तो उसका पुराना अड्रेस है आप क्या करेंगे कहा जाएगा बचके ढून निकालो से एक एक गाउं छान मारो हमें पब्लिक के सिंपती हासिल करनी ही होगी साथ में उसे ढून निकालो हम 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 है इस फोटो को छूने की इजाज़त किसी को नहीं पूरे घर में कोई इस लाय की नहीं है कि इसा छू सके सारी वेड़ा मेरी प्यारी बच्ची मेरी जिंदे की है बहारा आओ वहां जाने की हिम्मत कैसे की तुने क्यों हो गई उस कमरे में जवाब क्यों नहीं देती उसे मैंने कमरा साफ करने में जाता क्या का दाने जाके अपना काम कर कोई भी उस कमरे में कदम नहीं रखे का छोटूलाल बोलो भाईया इन लोगों की बीमारी तुमें समझ किया अब ट्रीट्मेंट स्टार्ट करते हैं गुरुजी आपको सौचाले में कैसे रख सकते हैं उच्छाब की दशा देखे नहीं ज जितनी आउकात यह अतनी रिस्पेक्ट मिलेगी ऐसा लोग सोचते हैं आपको यहां से निकालने के लिए दिमाग में को पाय सूझ रहा है सुना दो गुरुजी मिलियन डॉलर प्लान है गुरुजी आज शाम कुक सब लोग बहार जाएंगे ठीक है कपड़े पहन के रेडी खशना गुरुजी एफ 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 टेरे पास और कई चॉष नियरी चॉपल्स नियरा एज़त दीजिये गुरुजी गुप्रेट जिर दिदाए टारे लिदे लिवाया इता उप्रे विर्ट के लिवाए्ट के लिवारा सुटुर। युु निया है उता है उता है यु लोिवाट। है गट जदा उन्हीं माने हैं वालात बतोंति लेगग स्टाइब मर गया प्रिवर्स ग्यार अगर कोई घलत बीमारी बताकर फर्जी बिल बनाने की कोशिश भी की तो मैं खुद उठकर तेरा पोस्ट मॉटम कर दूँ दादा जी एक डॉक्टर की हैसे से कह रहा हूं भया धारा बचना मुश्किल ही नहीं नामुम्किन हो गया है मारा ना काम आपरेशन में मरा मुड़दा की कसम थारी दुन्यों की निया फेल होगी है बाबा बंगाली की दवाइया देना बंद कर और मारी दवाइया खाना सुरू कर दे आज से ही इन सारा लोग लुगाया के सामने में वादा करता हूं थारी वेलेडिटी बढ़ जाएगी आर्ज दवा नहीं खाए तो तीन दिन में उपर पहुंच जाएगा इंजेक्शन लगाना तुम भी एक नर्स होना इंजेक्शन दे उसे हो गया गया पता ही नहीं चला आज से तु ही इनकी देख भाल करेगी समझ गई बड़े भाईया मामला सेट है है उस बातरूम वाले बंदर को बुलाओ दावा जी डॉक्टर ने क्या बोला था गुस्सा करेंगे तो तीन महीने में पाक आप अच्छा करेक्ट है है उस बातरूम वाले आद्मी को बला मेरी याद आई किसी को है या है या है या है या सर दाट बॉइस चीटिंग सर आ वस रुनिंग सर यू और वाकिंग सर बात टैमिंग सर है इसकी दोनु टांगे तोड़ दू दू दादाजी इसको छोड़ दो मैमान को खुब खिलाओ पिलाओ कैसी खातिरदरी करने वाले हैं उसके कान में चुछ खास नहीं उनकी दोनों किड्नी फेल हो चुकी है तुम उसके काम आ सकते हो किद्नीस फेल हैं और क्या मेरी किद्नीस चाहिए यह तो बॉड़ी के बाकी पार्ट्स क्यों छोड़ दिये वो भी तो निकाल लो प्री है आइडिया अच्छा है बुड़िया की आखे खराब है और इनके बेटे का लिवर भी खराब है किसी को हाट की प्रॉब्लम हो सकती है हाँ किसी को हाट प्रॉब्लम हो सकती है मैं पूछ के आता हूं हाँ पूछ लो पूछ लो कुछ मुछ छोड़नों सारे खांदान को मेरे ही बॉड़ी पार्ट्स डोनेट करवाएगा मेरी लाइट परवाद कर दी कितना बदल गया है मेरा पूता बचपन वाली कोई बात ही नहीं रही अरे यही मेरा काम है तुम बदा मिलना किसे तुझे तुझे क्या मतलब ज्यादा बोलता है पिछले साल तिरुपते स्टेशन पर दो मडर हुएते याद है एक लास की बात बताओं उनसे मेरा कोई कनेक्शन निए लेकिन मेरा कनेक्शन है उस मुर्डर के साथ इस घर के साथ इस घर का वारी जूम है पिछेशवार लॉट आया है औरीजिनल पिछेशवर आ गया अभे वहीं रोक उसे कोशिष की थी छोटे मालिक लिकिन वो बेल अ ही होगा है भगवां क्या मुसी बता याद एक चिर को इधर आना मुझे पकड़ना अब भागो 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 एलो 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 सब लोग यहां आजाओ एक बात बतानी है दादा जी यह गर चोड़ने के बाद मैं एक फैमिली के साथ रहता था उन्होंने मुझे अपने बेटे जैसा प्यार दिया हुणके बेटे ने मुझे अपना भाई माना आपके बारे में मैंने उन्हें सब कुछ बता है उसे मैंने यहां रहने के लिए इन्वाइट किया है जब वो आये तो उसे इस परिवार के सदस्य जैसा प्यार देना वैसे वो धोड़ा सा गुशेल है लेकिन कॉपरेट करना ए एक बिन बुलाएं महमान को हम लोग क्यों जोने दावा जी मेरी बात नहीं मानी तो मैं जाओंगा रूख जा बेटा उसे लेकर आओ घर पे कुंडली मारके बैठ गई है नागिन कहीं की हम अब ये कौन है खाना लगाओ ऐसे मूँ बना कर बैठे है जैसे एलियन देख लिया है अरे ओ बुड़ा तो अब तक टपका नहीं तेरी तो फोटो के लिए माला लाया था लॉ से सफवाई पांच पानी में ले पैन ओ पूलों से मेरा स्वागत करनी की बजा मुझे जापड मा रा तो मैं यहां नहीं रूकूँगा मैं जा रहा हूँ जा जा रहा हूं यहां सब के सब जाहिल 371 कोई पियार नहीं में दुबारा चला गया तो कुट्टे की तरह बढ़कूँगा कहीं यह औरिजनल वाला तो नहीं कैसे पता लगाऊ और इजनल हुआ तो इसके कमर पढ़ती लोगा मुझसे कोई भी प्यार नहीं करता बेटा घर से भाग जाये तो उसे ढूढ़ना आपका फर्स है पता नहीं है मैंने अपने बेटे को बहुत ढूढ़ा अब यह कौन है तुझे क्या लगता है यह मेरी पत्री है इस गड़े अब यह तुझे कौन है अब यह जुबान नहीं है क्या यह बता उसे जानते हो कौन है वो तुम्हारी मा मेरी मा उमर से तेरी लगती है अब चौप ऑए अपना इंट्रो दे मेरा इंट्रो चाहिए उसके लिए तुझे कहानी सुननी बढ़ेगी सुना एक बार एक राजा उसकी एक एकट जमीन के बस खाली एक एकड़ मिडल क्लास राजा एक एक सेकंड यह तेरी ही काई है ना ब jij तो इसमें राजा कहां से आगया यह किसी राज्य का राजमिया नहीं है तो तो इसमें नानी 5 रुख्डे को किसान का नाम धे अँक दिन रखकर वो चला गया अब रूख इस पूरी स्टोरी में तू कहां पर है ना इस बैग में कैसे था अरे सांस रोक के बैठा था कोई सांस कैसे रोख सकता है बहुत बड़ा रिशी मुरी क्या ही रादा है अब बॉक्सर उतारोगे किसलिये उतार नहीं है तो ही तो देख पाऊं अब बॉक्सर देखती रहा उस तरफ गवर से मेरी बात सुनों तुम्हें किड्नेप किया गया था मैं छुडाने आया था आप वो मेरी किड्नी किड्नेप कर मचाते हैं मैं तुम नहीं जगती यह कहकर पूलीस के सामने कबड़ा कर दिया कल सूरज युगने और इन सर्फि यूसलेस लड़की आधी राग के ठीक पांच मिनिट बाद एक ब्लैक ड्रेस में ब्लैक बिल्ली की तरह बैक डॉर पे मिलना काली ड्रेस में क्यों सत्या नाश अंदर में काला रंग नहीं दिखता हूं कभी तो अकल लगा हूं आम ट्राइग तो सेव यू यार अभी तो स रुको मगरमच कौन है समझी तुम नहीं समझी मैं मगरमच हूं हैं दख्रकोडाइल यूनों ओके बता नहीं तुमने एंबीबियस कैसे पास कर लिया स्लो माइड कपड़े सुखाव वह वीरा भाई मुझसे चाला की करेगा उसका कुछ पोमरेंट इलाज करना पड़ेगा आज राज जंगम चाचा के साथ गेम खेलेंगे ये लक्षमी का मिलेगी चिंटू तुम्हें मेरा घर का नाम केसे बता तुम्हारी लाइफ हिस्ट्री जानता हूं मैं तुम्हारा काम है चुगली करके लोगों के घर तोड़ना और घरवालों ने तुम्हें यूसलेस डोर करना चाहती हो तो मेरी कही बात माननी पड़ेगी क्या कहती हो हम चलो है मेरा हाथ चोड़ो मुझे कहां ले जा रहे हो कौन है वहाँ यह मुझे जबदस्ती भगा कर ले जा रहा था खाली खुपड़ी के कसम मैं इसे भगा कर नहीं ले जा रहा था तो किसे भगा कर ले जा रहा था पहले आपस में डिसाइड कर लो कौन दुलाई करेगा पर कोई एक ही करना हाँ चाचा आज इसे मौका दिया ओके गुटनाइट सर क्यों मरवाया है है तू भी अंदर जा ए रुको भागने से मना क्यों किया आप पुछो चाचा आप बोल क्यों नहीं भागी लगता है आप समझे नहीं और आप कभी समझेंगे भी नहीं साफ साफ नहीं कहोगी तो कोई नहीं समझेगा कोई भी कुवारी लड़की किसी लड़के की शादी क्यों रुखवाना चाहे क्या पता दिमाग से पैदल होगी नहीं वो लड़की उस लड़के से प्यार करती होगी आप मेरे प्यार को तब ही संजेंगे जब लोग मुझे पोपली दादी कहेंगे चोटुलाल जी भाया लड़कों को प्यार के पीछे बरबाद होते कई बार देखा है लेकिन लाइफ में मैंने पहली बार ऐसा देखा है कि लड़की लाइफ बरबाद कर रही है क्या बात है ऐसी लड़की पाने वाला कितना लखी होगा उसका पती जब शाम को मुर्डर करके खर लोटेगा उसे एक मसाज देगी और जेल गया तो बेल पर छुड़ा लाएगी बेल कांसल हुई तो बोल्डर सोर से जेल तोड़ देगी इनके प्यार से हमें क्या लिए ना देना हम चलते हैं सारे काउं जान मारे सिर्फ चार काउं बाकी हैं मुझे जानकारी नहीं चाहिए मुझे उन सब की जान चाहिए जाओ बिना डरे अपने पापा से मिल लो अरे आज इतनी जल्दी खाना क्यों लियाए शराब पीना सेहत के लिए ठीक नहीं है नहीं पिऊंगा तो वैसे ही मर जाओंगा ये दारू कलेजे को ठंडक देती है और वैसे भी जीना कौन चाहता है घार में एकने सारे लोग हैं फिर अब अकेले क्यों रहते हैं अरे बहुत बड़ा खांदान है पर दिल सबका उतना ही छोटा है पत्नी और बेटी थी उनको समझ ही नहीं पाया और जब तक समझ आया तब तक बहुत दूर जा चुके हैं लाओ बहुत हो गया खाना खालीजे अरे मेरे रिष्टेदार मुझे नहीं रोपते हैं तो तुम कौन होती हो आपकी बेटी आपकी बेटी की तरह ही समझें मैं किसी का बाप कहलाने के लायक ही यह क्यों सूचते हैं कि आपकी गलती थी यह भी तो हो सकता है कि आपकी बेटी का जाना गलत हो तुम्हें कुछ नहीं पता है तुम कुछ नहीं जा वजय अर्णान है? जय लो जो जय जो जय अ बाब? बाब? क्या का? बाब? बाब? अल्या? तो मेरे ली हाइड कि तुमने मेरी बच्ची से मुझे मिलवाया तुम्हारा आयसान कभी नहीं भूलू ऐसी बाते मत कीजिए कहीं भावनाव में बहकर आप सचना बता दे इसलिए नहीं बताया आलिया आपकी बेटी है ये रास कुछ दिन और रखना होगा मैं समझ क्या पेठा अब खड़े होने के कोशिश कीजिए बिल्कुल आराम से आराम से संबल धीरे धीरे देखा अब बिना किसी सारे के चल सकता हूं क्याना पड़ेगा बहुत अच्छी नर्स है सुनिया जी अगर बुरानमानों तो एक बात कहूं हाँ बे जिजग कहूं अगर आप ठीक समझे तो इस नर्स की शादी पिच्चेश्वर से करवा दे आपका है फायदा है उमर भर आपकी इस घर में सेवा करेगी पिच्चेश्वर तो कभी भी गुस्से में घर छोड़ कर चला जाएगा शायद यह उसे मना कर जाने से रोक लेगी है यह नंदिनी आज सालों बाद अच्छी राय दी है यह वद्माष है हमने कुछ सोचा है तुमारी शादी इस नर्स से करवाना चाहते हैं इस नर्स से कभी नहीं क्यों ना इसकी जात का पता है ना खांदान का अरे पागल गुन जाती से बढ़कर होता है यह बात दाताज मैं सोच लिया कि एक छोटे परिवार की औरत को बहु बना लूँगा यह यह सही है गुंड जाती से बढ़कर है ठीक है आप कहते हैं तो शादी कर लूँगा हुँ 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 जैसे आपकी मर्जी है जरा इसके बाप को बुलाओ यह कैसे याद किया पीछे जाओ और फिर वापस आओ जाता हूँ हुँ है कैसे याद किया तुमारी बेटी की शादी पिच्चेश्वर से करना चाहते हैं पूल जाओ नहीं हो सकती उसने पुलीस के साफ ने जुट बोले उसने मुझे दुख पोचा है एक जूट पर उसे अपनी बेटी मानना चोड़ दो एक जुट पर उसे अपनी बेटी मैं को कि पर मिशन हो तो मैं जा सकता हूं जिम्मेदारी नाम के चीजी की बेटी की है मेरे बाथरूम पंडित को घर बुलवाओ ठीक है कुछी दिन पहले बेटा घर लोट आया और अब उसकी शादी भी होने वाली है बेलकुल सही कह रहे है किससे पूछ के शादी तही की हमने तै कि हम किस से पूछे अच्छा तूने तै की और तेरे कहने पर में कर लूँगा पहले में उससे बात करूंगा अच्छी लगेगी तो ही डिसाइड करूंगा तेरी इजाधत चाहिए येस लड़की का है उपर अपने कमरे में ओके अब इसकी भी पर्मिशन चाहिए हमने तो लड़की के बाप से भी पर्मिशन नहीं मांगी क्या दीदी फिर से कास लेया चलो भागो यह से जाओ आप सीडी खेर रहे हैं चले कल बुड़्डा कह रहा था होने वाली दूलन तुए चला जा मेरे साथ कहा जा रहे हो इससे बात करणील चैनल साक्या इसके पीचे और चैनल आप टो बेटी पर बिलकुल ले गया और इसकी शकल माप इस घर में इतनी पोपुलिशन आए कहांसे वह rat wanna आप उसादी मानव को नहीं जानते नहीं जानता उसके लिए तो कहा新ा बड़ेगी चल सुना एक बाहरा एक राजा था किसान था नहीं इस बार असली राजा था एक बात पुछो इस कहानी में वो आदमी है तो कंटिन्यू एक राजा था उस राजा के छे बेटे चे कैसे हो सकते हैं साथ बेटे रहे होंगे ना साथ बेटी थी कार एक्सिडेंट में की मौत हो गया अब एक अधे उ कंटिन्यू उस बेचारे को ब्लड की जरूरत थी तो राजा ने पुरा एक लीटर ब्लड बॉटल में डाल दिया और इंज ता जो बोतल में डाला डाला डारेक्ली बेटे को क्यो नहीं चड़ा दिया राजा का ब्लड नहीं था पांचवे बेटे का ब्लड था इस सिधे रेल्वे स्टेशन पर गया रेन आगे बढ़ी वो पीछे पीछे भागा रेन इस्पीड पखड़ी उसने अपनी स्पीड बढ़ाई लू और तेज भागा उसने टेन पखड़ी या नहीं किसी ने चेन खीच ली तो वो प्रेन पर चड़ गया उसके बाद क्या हुआ हूआ क्या था ट्रेन स्टेशन पहुंची उसने खून चड़ाया और बेटा बच गया चलो भाई इस पूरी कहानी में ये बुढ़ाओ कहा है मैंने कहा था ना किसी ने चेन खीची थी हां ये वही आदमी है कि वह तैंश करहा है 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 रुझहल हुझे ये कानी अव मैं और नहीं सबस्क्राइब मुझसे बाफ कर रहा है रहा हुझे तो मेरी तरफ क्यों नहीं देख रहे हैं सामने तोरre के बैट से प्रेकर में पूटार किसमत चक्दा ये लिए ने गए मेरी बेटी क्यों डाउट है कि उसे बाऊट है क्या करो के उसे ँञाना चाहता ओ वह तुम को क्यों बता उससे शादी करनी एक इसलिए जानना चाहतyorsun मेरी लाइफ मुझे लड़की पसंद है अच्छी बात है तुझे पसंद आ गई शादी किसी भी हॉल में करना लेकिन हनीमून स्विच्जर लेंड में होना चाहिए अनीमून में तू क्यों इतना इंट्रेस्ट ले रहा है तुद को दूला समझ रहा है तुद को दूला समझ देखी दोनों को आओं कर दिया लेकर आओ से मेरे पोटे के साथ साथ उस लड़के शादी की तैयारिया शुरू कर दो इसे याद रखना सब के सब बागल है पूटी किसमत रहे पूटी किसमत स्वामी दिखने में तो आप सचाई और ग्यान की मूरत लगते हैं अपने दुख आप से शेयर करना चाहता हूं बिना दुख का मनुश्य और बिना बैल का खेद एक समान बापरे आप कितने ग्यानी है स्वामी वेल सेट स्वामी नाट मेंचन चाइना बॉर्डर पर भी जित आई लवड अगर सो उसका नाम संध्या उसने मेरे सामें शर्ट रख़ो अज कल खुज९र बुज९ बहुत वढ़ गई है इस महान सुामी के साथ अपने घम शेए कर रही थे इस सिध्धु पstart के साथ ये बुद्धु पुरुश इस सिध्धु पुरुश के साथ leg इस मह मेरी लाइफ में एंटर किया मेरी हालत डूपते हुए टाइटानिक जैसी हो गई है मालूम है उससे बड़ी ट्रेजडी क्या है अपने दिल के गम और दुख तुछ से शेयर करना तरह नहीं पंडी जी पंचांग को ठीक से पढ़ो और एक फर्स्ट क्लास मुहुर्त निकालो रुक्यत आउची इस घर में सबसे बड़ा शुप कार्य हो रहा है आपकी शादी की सालगीरा हाँ दादा जी चाचा सही कह रहे है शादी बर्दे के बाद ही होगी मान जाहिए ना आज मैं बहुत खुश हूँ जल्दे घर आना कुशिश करूंगा भगवान करे ये शादी होते ही मेरी भी विदाई की रसम हो जाए अरे अपने यार की शादी है बहुत मज़ा आएगा लीजिए तेरी मिठाई की ऐसे किते ऐसी यहां मैं खुद ब्लड़ी फूल बन चुका हूं सौरी पुजा डाली गादी वावा अरे अरे रॉंग नंबर पा अरे रॉंगी कहीं के मुझे दो कदे रहे थे हां सुनो ये फिर बन कर दूंगा ये लिजे सुखी रहो बैटी लाए पंडी जी मुझे दीजिए यह आपके लिए फोटो क्यों देख रहे हैं मैं यहां हूं इससे जानते हो मुझे पता नहीं है आगे वाली कॉल्णी में देखिए बच गया वह वहां रहत है कि अर्या भागों कि इसी ने हमें बेवकूल बनाया था यह लोखाओ ना नहीं नहीं आ बलिए पिचेश्वर किस लड़की को लेके आया था आलाय तो था वो हमारा पिचेश्वर नहीं है मुझे सब पता ने ने मुझे कुछ ने पता आ सब समझ गया सब लोग आओ संसनी खेश खबर आई है तो सुनी आई आई आप जिस लड़की को ढून रहे थे वो यही है हम आई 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 यहलो सब्सक्राइब लड़का लड़की दोनों को मार दो हेई सुरोना उन्होंने क्या का लड़की को मार दो किसीने मेरी पोती को हाथ भी लगाया तो जान ले दूगा अरे बार क्या है यह लड़की इस घर की वारिस है ए दिलिश्वर कैसे मार दे इसे अब तुम ही बताओ क्या गुना किया इस बेचारी ने सबका प्यार ही तो पाना चाहती थी बस जबकि हम उसकी जान लेना चाहते थे और उसका मकसद तो हम सबको बदलना था देखो बीटा आखर किस चीज की कमी है हमें इस तौलत क्या नहीं है जो नहीं है तो बस वो ऐसा चाही प्रेम और इमानदारी यह लड़क कि पैर धोकर उस पानी को अपने सर पर लगाना चाहिए ऐसे लड़के को क्यों मारना चाहते हो है यह सिर्फ मेरी सोच नहीं है बलकि इस पुरे परिवार की सोच है सच कहा आप मान जाए ठीक है जो आप कहेंगे वो सही होगा वो हमारी बेटी है आज मैं बहुत खोश हूँ अच्छा सुनो बेटा तुम तो जानते हो हर शुपकारी से पहले हम सब स्वामी वेंकटेश्वर के दर्शन करने जाते हैं हम रवाना हो रहे हैं तुम भी वहाँ पहुँचो मैं आजाओना पापा रास्त में मिलता हूँ अपने दादा को माफ कर दो क्या कहूं तुम से यह परिवार हमेशा तुम्हारा रिनी रहेगा अपनी मकारी से मेरे परिवार पर मंत्र भेड़ दिया ठीक है लड़की को जिन्दा छोड़ दूंगा पर एक शर्त पर तुम्हें अकेले मेरे पास आना पड़ेगा पहली बार इस घर में हसी के आवाज कूझ रही है अब इन लोगों की मुस्कुराहट कम नहीं होने दूंगा तु जब और जहां बुलाएगा मैं हाजिर हो जाओंगा कई और से आदमी बुलाने पड़ेंगे बॉस जितना चाहो उतना आदमी बुला लो कर दो पो कर दो कर दो जादी मुटलाएगा मेरे एक बुलावे पे, तू यहां पे आ गया, तू महान है मैंने लड़की को जिन्दा छोड़ने का वचन दिया था अपने पापा को अपने परिवार के खादिर इसलिए दुश्मन के भेस में अटाक करूँगा बेटी के साथ साथ उसके बाप को भी नर्ख पहुचाँगा दौलत की दौलत और बोनस में सिंपती, अब तो तू फ्री में ही मरेगा, उनके लिए जो तेरे कुछ नहीं लगते इस दुनिया में पैदा होना हमारे हाथ में नहीं, लेकिन अपनी मौत चुनना हमारे हाथ में है, मरना ही है तो मर्द की तरह मरूँगा मरेश काल गहुँगा यजसazar गयं ओ opens लिहादिच लिए लेँ gefähr पते ख्रेを ही läh inflama के तो female प्रैपूबझा पार्षा गुटे! अपरा पुटे में पुटे घुटे! पुटे अपराओा पुर्व बादा में पुटे! अई! अई! अएना! वा टको ते! अलो! अई! यहां इसे मार चुका हूँ, उन्हें खत्म क्या या नहीं? सर्फ उन दोनों को नहीं भे, आज तेरी पूरी फैमली का स्थित्व मिटा दूंगा मेरे सामने तुने मेरे बेटे को मारा, मैंने तेरे बाओं पकड़े, धर भी तू नहीं बिगला कहते हैं हर कुद्धे के दिन आते हैं, आज मेरा बदला पूरा होगा एड पंड़त, अपनों के खोने का खम क्या होता है, आज तुझे महसूस होगा कौन है ये लोग? आज दालो एके को पकड़ पकड़ के आजो बच्छी निकला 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 चलो वज्ड़त, वर एकोक म साहि कारव माना निकला ठर्सज्प्र्ण Durham वज़त, वज़त, बड़त, वज़त, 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 विर्णitaire है पनरुप, वज़त, वे मैं, विसकार एको पगोमानीज, वे रमसूरbooks सुपर हीरो! झाल, झाल, तुपर दुपर एगा। आउ अब कि को वे को वे लुँट अवार चुट मुझा लो वे लुटा झार आँ आआ नाइ यह सो प्लिग हाि प्लिग कि उत्लिग मुन्ना, पेटा, पेटा, ठीक दो, तिलेश्वर, जानता है उसकी आखे क्या कह रही है, तेरा चेहरा थूकने के लायक भी नहीं है, एक साप की तरह अपने सफोलों को मारना चाहा, ये जो कुछ हुआ हमारे पापों की सजा है, हमारे कारण, उम्र भर इसके पूरे परिवार को दुख छेलना पड़ा, लेकिन इसने हमें बचाने के लिए अपने प्रानों की बाजी लगा दी, इस लड़के से बहुत कुछ सीखा है मैंने, अगर संभाव हो, तुम भी जीवन के पत पदल लो, जो कुछ हुआ, वीरा भाई की वज़े से हुआ, बहुत सी प्रॉब्लम्स आई, लेकिन ये डट कर लड़े, जान पर खेल कर हम सबको बचा है, सच में? एकदम सच, वीरा, आई लाब यू, सच तो ये है, कि इसके लिए जितने पापड बेले, इतने में तो अनुष्का प बेटे ने उम्र बर कुटे की तरह गुमाया, अब जाकर कहीं सुकून से बैठने को मिला है, अरे, अरे, बैठी है, बैठी आराम किजी है, मेरे दादा की जगह पर किसको बिठा दिया, आप यकिन नहीं करेंगे, एक बार मेरे बेटे ने, अरे भाई आप इसे नहीं जानत अरे, ये कौन सा आवाड़ जो बच्चे पैदा करने पर मिलता है, ऐसी बात नहीं है, उन्होंने राजा को 40 बच्चे अडॉप्ट करने में मदद की, 40 बच्चों के लिए 40 आया रखी गया, 40 बच्चों के लिए 40 आया आगे, एक दिन बच्चे रोने लगे, उन्हें इस आदमी ने साइरन ओफ किया था ना, वो इसके परदादा थे, साइरन वहाँ बंद हुआ ना, इसे पकट, पकड़ लिया है, अच्छा, बहुत स्टोरीज है ना, एक कैमेरा चाल हुए, ये फैमली बिल में, बहुत सारी स्टोरीज है ना, अरे, आंको परदाने शाया, फिर तो चालीज राइपर भी रहे हुए, क्या कमर है यार, इसे आइटम साओं का डांसर संजाए क्या, क्यू बीटा इसे, क्यू बीटा इसे, क्यू बीटा, अरे, निकालो यार, शॉर्ट कट करो,